कौन से शब्द हैं? वो जो दो शब्द हैं Greek language के वो हैं पहला शब्द है Entomon जिसका मतलब होता है insect, कीट और दूसरा है Logus, Logus का मतलब होता है study तो Entomology में आप क्या करते हो? Study of insect बहुत ही basic level का ये questions है ठीक है? तो हम starting से classification से ही चलेंगे बिल्कुल यहाँ पर सबका सही answer है चलिए आगे चलते हैं ये भी वियान रखना Entomon शब्द का मतलब insect होता है Logus का study होता है अगला सवाल, insects belong to which phylum? जो ये कीट होते हैं उनका phylum कौन सा है? समुदाय कौन सा है उनका? options are A. Arachnida, B. Insecta, C. Arthropoda या D. Diplopoda कौन से phylum से बिलॉंग करते हैं? जल्दी से बता दीजे Good afternoon, good afternoon. तो हमारे पास शलेंद्र गलत हो गया answer? शुभांकेत, Insecta बताओ मैं? B और C में क्यों confuse कर रहे हो तुम? मैंने B option इसलिए रखा था कि तुम confuse हो जाओ और अगर examiner ने भी रखा तो confuse हो जाओगे. Insecta जो होती है वो class है. वो क्या है? वो वर्ग है. Class है. ठीके? Class. हमने पूछा है phylum कौन सा है? समुदाए, किस समुदाए के अंतरगत ये आते हैं? तो phylum है Arthropoda. ठीके? ये जो Arthropoda शब्द है, ये भी Greek भाशा का ही शब्द है. Arthropoda भी Greek language का ही शब्द है और इसका मतलब क्या होता है? Arthro. Arthro का मतलब होता है jointed. Jointed और poda का मतलब होता है pair यानी legs. तो कोई भी ऐसे organism जिनकी टांगे jointed होती है, जुड़ी हुई होती है. उन्हें Arthropoda phylum के अंदर रखा जाता है. ठीके? आपको मैंने बताया था कि ये बहुत बड़ा भ्रहमांड है, जैसे बहुत जादा planets है, ठीके? बहुत सारे planets में हमारी प्रिथवी भी है, अर्थ भी है. अब इस प्रिथवी पर बहुत सारी countries हैं, इन countries में बहुत सारे different states हैं, districts हैं, block हैं, cities हैं, villages हैं, तो वैसे ही एक animalia kingdom होता है. बहुत बड़ा kingdom, animals का, हम भी उसी में आते हैं, insect भी उसी में class है, ठीके? largest class, सबसे बड़ी class, सबसे बड़ा वर्ग, जो phylum arthropoda है, उसकी है insecta, insecta को hexapoda भी कहा जाता है, इनकी legs जुडी हुई होती हैं, लेकिन 6 होती हैं, यानि 3 जोडी पैर होते हैं, 6 तांगे होती हैं, इसके अलावा, arachnida भी एक class है, arthropoda phylum की, चलिए, आपको ये clear कर दिया चालेगा, आपका एक topic है, and that topic is called classification, है ना, आपका जो classification topic है, जो की आपके बिहार बियों के slaybers का topic है, classification of insect, उस classification में हमें देखना है कि उसका एक तो kingdom पता होना चाहिए, कि कौन से kingdom से है ये, animalia से है, एक इसका phylum पता होना चाहिए, कि कौन से phylum से है, arthropoda phylum से है, arthropoda, उसके बाद कौन सी class से है, तो insecta class से है, और इसी insecta class को क्या बोला जाता है, hexapoda जादा भी कहा जाता है क्या कहा जाता है है घुजा पोड़ा यानि हैग्जा मतलब छे पोड़ा मींस लेक्स तिक लेक्स लेक्स ओके जी इता समझ में आ गया येस ये भी question बहुत important है करवा भी चुकी हूं कि ये जो classification है किसकी classification सबसे widely accepted है किसकी जो classification है वर्गी करण है सबसे ज़्यादा पसंद किया गया था या accept किया गया था ठीक है तो वो है ADIMS कौन है ADIMS ठीक है अब ये जो ADIMS है ये father of entomology नहीं है father of entomology कौन है William Kirby William Kirby he is the father of entomology father of entomology ठीक है तो ये सारी चीज़े आपको धियान में रखनी है then orders आते है orders भी आपको धियान में रखने है अभी मैं examples बताऊंगी और orders भी आपको learn करवा दूँगी ठीक है चलिए तो यहां पर C हो जाएगा आर्थ्रोपोडा अगला सवाल देखते हैं अगला सवाल है वाट इस दो ट्रेड नेम ओफ अलूमीनियम फॉस्वाइड अलूमीनियम फॉस्वाइड का व्यपारिक नाम क्या है options आर ए रोगर बी थायोडन तो मैंने आपको हमेशा बताया है कि ट्रेड नेम यानी है मारकेट में किस नाम से बिक रहे हैं वो आपको पता होना चाहिए ट्रेड नेम्स पता होने चाहिए वियपारिक नाम पता होने चाहिए अगर aluminium phosphide की बात करें तो उसका वियपारिक नाम क्या होता है बिलकुल self-ass हो जाता है D is the right answer लिखलो इसको ये important है self-ass okay इसके अलावा best control measures should be adopted मतलब जो कीट नियंतरण है वो कब किया जाना चाहिए कब करते हैं हम action कब लेते हैं तो options है after EIL EIL के बाद B है at ETL ETL के टाइम पर C है at EIL Economic Injury level के टाइम पर या D is after ETL अच्छा अब इस question को solve करने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि EIL क्या है और ETL क्या है तो इसके बारे में जान लेते हैं कई बार exam में as such definition ही पूछ ली जाती है परिभाशा पूछ ली जाती है कि economic threshold level क्या है और economic injury level क्या है यहाँ पर सबका answer सही है very good सही answer हो जाएगा आपका B यानी ETL ठीक है तो समझेंगे कि EIL और ETL क्या होता है कि मान लिया यह एक drum है यह क्या है drum है और आप सब खेलेंगे अभी खत्रो के खिलाडी ठीक है तो क्या गरना आ आपको यह है drum आपको दर्रम में बंद कर दिया गया है आपको दर्रम में सकते हो और āड्रम के अंदर घुस रहा है पानी पानी का लेवल बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा ठीक है अब यह वो जगह है जब आपका पानी जो है वो नाक के उपर चला गया थे तो अब आपको पता है कि अब आपने अगर action नहीं लिया मतलब कुछ किया नहीं तो भई आपकी हालत tight हो जाएगी और आप आपको injury हो सकती है आपको नुकसान पहुन सकता है ठीक है तो आप यहाँ पर क्या करोगे फटाक से धकन खोलोगे है ना कुछ लोग यहां खोलेंगे कुछ लोग यहां पर खोलेंगे और यहां से बोलेंगे बाहर निकालो और बाहर निकल जाओगे तो वो level ठीक है वो level जहां पर आपको action लेना यानि control करना है ताकि आप EIL तक ना पहुंच जाओ उस level को कहते हैं ETL यानि एकॉनमिक एकॉनमिक threshold threshold level इसे आप economic action level भी कहते हो जहां पर आप कीट का नियंत्रन करते हो मान लिया आपको किसी ने बताया है कि आपकी फसल में अगर 30 aphid लग गए ठीक है पर 100 compound लीव जो है 30 aphid लग गए तो आपकी crop खतम है आपकी crop को नुकसान पहुंचेगा तो आप क्या करोगे जैसी ही 20 तक पहुंचेगा मामला आप यहां पर control करोगे ठीक है तो यह दोनों क्या है पहली pest population जब action लेना है EIL is pest population जो आपकी फसल को आपकी crop को injury पहुंचाएगी आर्थिक नुकसान पहुंचाएगी समझ गए चलो हां जी तो बिल्कुल जब ETL होता है उसी पे आप control करते हो सबका answer सही था अगला सवाल देखिए यहां पर which of the following stage is absent in incomplete metamorphosis जो अपूरण कायांत्रण है उसमें से कौन सी अवस्था जो है उपस्थित नहीं होती है तो options है एग लार्वा प्यूपा या एडल्ट बताइए आंसर बताओ जल्दी से आईरन मैन और spider-man बाद में बनना और डॉरेमॉन भी बाद में बनना एक्जाम के बाद सब कुछ बन लेना ठीक है येस सो सही answer क्या आ जाएगा यहां पर हम बिहार बीयों की classes है यह ना बिहार बीयों की हांजी बिलकुल सही सबका answer सही है C प्यूपा जो है वो नहीं होता है incomplete metamorphosis में यानि अपूरण कायांत्रण में अगर हम metamorphosis की बात करते हैं broadly there are two types of metamorphosis राइट चलिए metamorphosis के questions किस तरीके से आते हैं वो मैं आपको बता देती हूं तो यह जो आपके का कायांत्रण है यानि metamorphosis है यह दो टाइप की होती है एक होती है complete complete पूरे तरीके वाली और एक होती है incomplete यानि आधी अधूरी ठीक है आधी अधूरी सबसे पहले जानेंगे कि metamorphosis क्या होता है meta का मतलब और यह Greek language का वर्ड है यह भी Greek language का वर्ड है अपना एक insect है जो सब्सक्राइब यह सारे Greek language के वर्ड है तो metamorphosis का मतलब होता है change in the form changes in the form यानि जो अकरीती है उसमें बदलाव आता है अकरीती में बदलाव आता है कैसे पहले अंडा हुआ करता था यह अंडे से चेंज हो रही है हर स्टेज में अंडा कैसा था लारवा कैसा हो गया प्यूपा कैसा हो गया और बटरफ्लाइ कैसी हो गई तो यह जो बदलाव आ रहे हैं यह जो changes आ रहे हैं इन्हें कहते हैं metamorphosis अगर यह changes में चारों की चारों अवस्थाएं आ रहे हैं एग लारवा प्यूपा डर तो वो आपकी complete metamorphosis है complete metamorphosis को hollow metabolic भी कहा जाता है hollow metabola भी कहा जाता है hollow का मतलब complete hollow का मतलब होता है complete H-O-L-O वाला ये hole नहीं है छेद वाला hole नहीं है H-O-L-O है hollow मतलब complete अब ये जो incomplete है उसमें सिर्फ three stages होती है और आपने बता दिया कि भई प्यूपा absent होता है सीधी सी बात है प्यूपा जो है वो absent होता है अब जो incomplete metamorphosis है उसमें भी further three types होते हैं जैसे कि आपका है ametabola ametabola hemimetabola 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 और parometabola parometabola चीक है ametabola में पता क्या होता है कि change ही नहीं होता कुछ a मतलब a लग गया पीछे मतलब absent absent no metamorphosis कोई बदलाव ही नहीं आते आकृती में बदलाव कहां पर आता है size में बदलाव आता है जैसे silverfish अब silverfish एक मचली नहीं होती है silverfish जैसे book में silver silver सा एक चोटा सा ऐसे कीट होता है न इंसेक्ट होता है जो आप store में बड़े time के लिए अगर अपनी notebook रख दो पुरानी notebook रदी में तो वहां पर books के अंदर से कुछ निकलता है वह जो silver silver सा होता है उसे कहते silverfish थाइस एनूरा order का होता है इंसेक्ट होता है तो वह क्या होता है है जैसा वह छोटे होते होता है वैसे वह बड़े होते होता है बस उसका size बढ़ता जाता है तो तो a metabola मतलब no metamorphosis, only size increase, silverfish में होता है, hemi metabola, hemi metabola में होता है dragonfly, ठीक है, जो dragonfly होती है, वो hemi metabola का example है, और उसमें क्या होता है, कि उसके जो babies होते हैं, larva होते हैं, छोटे, वो aquatic होते हैं, वो पानी में रहते हैं, और जैसी वो बड़े हो जाते हैं, तो वो फिर उड़ने लगते हैं, ठीक है, पारो, पारो का मतलब है धीरे-धीरे, gradual, बहुत ही धीरे-धीरे, gradual changes आते हैं, जैसे कि grasshopper या cockroach में, ठीक है, जो आपका grasshopper होता है, टिड़ा होता है, cockroach होता है, तिल-चिटड़ा होता है, उसमें बहुत धीरे-धीरे बदलाव आते हैं, पता ही नहीं चलता कब छोटे से बड़ा हो गया, ठीक है, तो इसे कहते हैं, पारो-metabola, और यह तीनों के तीनों आते हैं, incomplete metamorphosis में, तीन stages के साथ, clear हो गया, चलिए, अब अगला सवाल हम देखते हैं, larva of order Colleoptera is known as, जो Colleoptera गण है, या Colleoptera गण है, उसके जो लारवा होते हैं, जो बच्चे होते हैं, एक के बाद, उन्हें क्या कहा जाता है, तो कीटों में जो लारवा होते हैं, उन्हें अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि हमारे यहां पर भी छोटे बच्चे होते हैं, कोई उनको बालक बोलता है, कोई बेटा बोलता है, कोई मुन्ना बोलता है, कोई बच्चा बोलता है, कोई बाबू बोलता है, कोई टावर बोलता है, बच्चों के अलग-लग नाम होते हैं, वैसी ही कीटों में भी अलग गलग नाम होते हैं, तो पूछा गया है जो कॉलियोप्टेरा ओडर है, यानि जो बीटल्स होते हैं, भ्रिंग होते हैं, वीविल्स होते हैं, उनके लार्वा को क्या कहा जाता है, मैगेट्स, निम्फ, केटरपिलर या ग्रब, बहुत सारे मुझे C दिख रहे हैं, जो की गलत हैं, सही आंसर D है, है ना, क्या हो गया तुम्हें, D आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, चलो, आपको लिखवा देती हूँ, याद रखोगे, सबसे पहले मैगेट्स, मैगेट्स किसके लार्वा को कहा जाता है, तो मैगेट्स से याद रखोगे, दो मिनिट में अभी बनाती तो मैगी से याद रखना है दो और दो को कहते हैं डाए, डाए का मतलब होता है दो, ठीक है, तो डाएपटेरा, तीक है, यहाँ पे जो डाएपटेरा है, यानि जो मखी होती है, घरेलू मखी, हाउस फ्लाय, फ्रूट फ्लाय, इन में या मॉसकिटो, इनके जो लार्वा हो कहा जाता है उसके बाद निम्फ जो निम्फ होते हैं वो हैमिप्टरा ओर्डर के होते हैं यानि जो सफेद मक्ही है या बग है या एफ़ेड्स है या होपर्स है लीफ होपर उन सब के जो बेबीज होते हैं लारवा होते हैं उनको निम्फ कहा जाता है इवन कॉक्रोच और ग और ततयया होती है यानि butterfly और moth butterfly और moth के जो larva होते हैं उनको कहा जाता है caterpillar तितली and ततयया उनके larva को कहा जाता है caterpillar the right answer would be grub grub कहा जाता है bring के larva को इसके लावा एक और है that is naids ठीक है? naids naids किसके larva को कहा जाता है odoneta यानि odoneta में कौन आती है आपकी dragonfly dragonfly जिसको आप गाव में वो helicopter बोलते हैं helicopter वो ऐसे लंबा सा होता है helicopter तो उसके जो larva होते हैं उसके जो बच्चे होते हैं उनको naids कहा जाता है और यह जो naids होते हैं अभी अभी मैंने आपको बताया aquatic होते हैं यानि यह पानी में रहते हैं कहां पर रहते हैं? पानी में रहते हैं ठीक है? अब अगला सवाल देखें चलिए अगला सवाल देखते हैं सिम्रण देखिए, mcqs मैं आपको करा रही हूँ एक mcq है, उसके options में से भी questions बन सकते हैं तो बहुत जरूरी है कि बाकी options में से क्या-क्या question बने वो मैं आपको साथ-साथ में बताती जाओ For example, मैंने तुमसे पूछा है वो diptra के order को कहते हैं ठीक है, अगर मैं नहीं बताऊंगी butterfly के order को caterpillar कहते हैं और dragonfly के niats कहते हैं तो examiner में मेरे चाचाजी थोड़ना लगते हैं कि वो सिर्फ kolioptera डालेंगे क्योंकि मैंने marathon में kolioptera कराया हाँ, सारी चीज़े जरूरी है चलिए अच्छा, डीपा एक्ट जो है वो कब पास हुआ था destructive insect and pest act जो है वो कब पास हुआ था सबका answer सही है भई 1914 में पास हुआ था ठीक है, चलिए, अगला सवाल what is the trade name of diamethoid diamethoid का trade name क्या है उसका व्यपारिक नाम क्या है options are A, roger B, vasudin C, metastock या D, azodrine बताइए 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 जल्दी से trade name of diamethoid the right answer is the right answer is roger, क्या कहा जाता है बेलकुल मदुरिमा सौरव सही answer है roger it is, अगला सवाल देखिए अगला सवाल है describe the main characteristic of the features of arthropodophyllum याद रखना, insect का पूछा होगा feature तो कुछ और answer आएगा यहाँ पे arthropoda का phylum का feature पूछा है तो क्या हो जाएगा संग arthropoda की मुख्य लक्षनिक विशेशता है बताइए क्या उसमें बाहरी कंकाली परत, खंडी भवन और एक जोड़ी एंटीना होता है यानि मैंने answer बता दिया मैंने आगे इंग्लीश में रखा है कोई बात नहीं बता देती हूँ क्या उसमें मतलब बाहरी कंकाली exoskeleton होता है क्या उसमें segmented body होती है क्या उसमें एक pair one pair of antenna होता है second क्या उसमें kytiness बही कंकाल यानि kytiness exoskeleton होता है क्या उसमें जो है वो खंड़ी भवन, segmented body होती है और जुड़ी हुई टांगे, यानि jointed legs होती है, तो भई जिसने भी A लिखा है वो चक्मा खा गए, एक जोड़ी एंटीना हर आर्थरोपोडा में नहीं होता है, जिसने भी A आंसर किया है न, आपसे आर्थरोपोडा फाइल तो होता ही है, segmented body भी होती है, लेकिन जुड़ी हुई टांगे, ये दिसने में करेक्टरिस्टिक फीचर, jointed legs, तो B आंसर यहाँ पर सही होगा, कौन सा आंसर सही होगा, B आंसर, हर आर्थरोपोड का एंटीना वन पेर नहीं होता है, तो ये वन आंसर सही नहीं होगा, D भी आंसर सही नहीं होगा, चलिए आगे, ये था आपका, इंग्लिश में, ये आपको PDF में मिल जाएगा, इंग्लिश वालों के लिए, काईटीनस, एक्जूस्कालेटन बगरा होगरा, अगला सवाल है, ये तो आपने कर लिया न, ठीक है, अगला सवाल है, which of the following is a systemic insecticide, निमन ल आपको बताया गया है, systemic insecticide ऐसे होते हैं, जो system में जाते हैं, पुरे plant के system में, contact होते हैं, जो सिर्फ जहां पर फैंका है, वहीं पर इस्तेमाल होगा, तो कौन सा है systemic insecticide, जल्दी से बता दो, yes, the right answer is B, mellotheon is a systemic insecticide, ठीक है, ऐसे याद रखना इसको, लिख लो, important चीजों का ल अगला सवाल, mellochinus sex maculata is used for the control of, यह जो mellochinus sex maculata जो है, इसका परियोग किसके जैव नियंतरन के लिए किया जाता है, तो क्या, जैव नियंतरन मतलब biological control, सबको पता है, biological control क्या होते हैं, जब हम natural animus का इस्तेमाल करते हैं, this is also important question, इफको के exam में आया था, कि जब हम natural animus का यूज करते हैं, rather be it predators, paracetoids, ठीक है, तो उनको उस method को क्या कहा जाता है, biological method of pest control, तो किसके लिए इस्तिमाल किया जाता है, thrips के लिए, tobacco यानि तंभाकों के caterpillar के लिए, white fly, सफेद मखी के लिए, या aphids and millibug के लिए, किसके लिए किया जाता है, सबसे पहले यह जो मिनोचिलस है, यह किसका scientific name है, lady bird beetle का scientific name है, तो यह जो तुम तुक्के लगा रहे हो ना सबका देखकर, वो सबका गलत हो गया है, जो यह जो species है lady bird beetle की, यह aphid को predate करती है, एक बहुत important और repeated question आते है कि lady bird beetle क्या है, क्या यह एक parasite है, क्या यह एक predator है, या paracetoid है, तो lady bird beetle क्या है, it is a predator, क्यों है यह predator, क्योंकि predator का size अपने host के, अपने शिकार के size से, अकार से बड़ा होता है, तो lady bird beetle, aphid और millie bug जो है, उसको खाती है, उसका natural, इसका natural animal है हमारा तो दोस्त है, ठीक है, चलिए, अगला सवाल, which one of the following pesticide is the strongest insecticide, also have a karycidal properties, मतलब mites को भी मारता है, and ant helmintic compound, ठीक है, मतलब जो भी आपके nematodes होते हैं, mites होती हैं, insect होते हैं, सब को ही मार देता है, क्यों है वो insecticide, तो options है, aware mactin, या eck diced steroid, या organochlorine, या paris green, कौन है वो, पताए, जल्दी, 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 अच्छा, छोड़ो यार, session को like कर देना, जाने से पहले, ठीक है, अभी नहीं करना तो चलेगा, भी तुम पढ़ने में busy हो, ठीक है, कर देना like, ओके, हाँ, उसी की, हाँ, coxynella भी होता है, उसी की एक species भी है, ठ ठीक है, वो जो species होती है, उसमें dot, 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 dot होते हैं, काले-काले से, इसमें आपने देखा होगा, थोड़ी धारियां-धारियां सी होती है, तो यह ladybird beetle का ही एक variant है, ओके जी, चलिए, तो बिल्कुल यहाँ पे बहुत सारे बच्छों का सही answer है, the right answer is C, organochlorine, ठीक है, organochlorine, इ को कहा जाता है, acdison, तो यहाँ से भी आपके यह तीन question बन सकते हैं, सबसे पहले, कि molting क्या होता है, molting is the separation of the old skin, या removal of the old skin from the body, ठीक है, जो cuticle remove हो जाती है, shred हो जाती है, उसे molting कहते है, molting का दूसरा नाम acdysis है, molting hormone जो है, उसे कहते है, acdison, ठीक है, यह भी important सवाल है आप अला सवाल, which one of the following insect pest causes short hole damage, short hole symptoms या short hole damage, प्रोच, हिद्रक, शती, कौन सा कीट उत्पन करता है, तो options है, निम्फुला, डाए, पंक्टैलिस, कौंटारीनिया, सौर्गी कॉला, माइ, थेमना, सेपरेटा, या, चिलो या, काईलो, पाइटेलस, तो आपको जब मैं डेली क्लास पे गेम प्ले करते हैं, ठीक है, तो आपको scientific name major major crops के आने चाहिए, जैसे आपको याद करवाया गया है, कि चिलो पाइटेलस क्या होता है, जब आप चिल कर रहे होते हो, नेट्फिक्स और चिल कर रहे होते हो, तो उस टाइम पर आप पॉपकॉन्स खाते हो, पॉपकॉन्स किस से बनता है, मक्का से, मेज से, तो मेज के stem borer को कहते हैं, चिलो पाइटेलस, और ये जो चिलो पाइटेलस है, यही shot hole damage cause करता है मेज में, इसके अलावा माई थीमना सेपरेटा, आर्मी वालों के towards एक मित होती है, एक धार्ना होती है, कि उनको अपनी family से separate रहना पड़त पड़ता है, field posting, family posting, field posting, family posting, तो मित, मित समझ लेंगे, separate रहना पड़ता है, ठीक है, तो ये army warm का नाम है, ये मैंने इतनी कहानी की उस नाहीं, क्योंकि army warm का नाम है, आर्मी वालों के towards मित है कि separate रहना पड़ता है, तो army warm का scientific name है, चिलो पाइटेलस बता दिये, तुमें चिल करते हो, मेज, मक्का का पॉपकॉन खाके, मेज stem borer, ठीक है, ये सौरगी कोला, ये आपका सौरगम मिज है, ठीक है, तो D answer यहाँ पर सही हो जाएगा, अगला सवाल, aluminium phosphide is a, aluminium phosphide क्या है, what is aluminium phosphide, क्या ये एक वीडी साइड है, यानि खर पतवार को मारने वाला या नाशी, क् या एक निमाटी साइड है, निमाटोड़ नाशी, क्या वो एक फंजी साइड है, यानि कवक नाशी, बताइए, बताइए, बताइए जल्दी से, aluminium phosphide जो है, वो क्या है, ये class जो है, बिहार B.A.O. के लिए है, जो अभी बिहार में block agriculture officer का exam होने वाला है, ओके, बिहार वालो चलिए, तो aluminium phosphide क्या है, एक rodenticide है, यहां से rodenticide से और क्या question आ सकते है, कल भी बताया था, जो आपका rodents वाला topic है, वो आपके slabers में, जो non insect pest है, एक आपके slabers में topic है, non insect pest, क्या slabers में topic है, non insect pest, उसमें one of the non insect pest is rodents, rodents क्या होते हैं, जिसे आपकी फसलों को चुहे भी नुक्स नुक्सान पहुंचाते हैं, खरगोश, rabbits नुक्सान पहुंचाते हैं, गिलहरी नुक्सान पहुंचाती है, तो यह सब rodents में आते हैं, rodents को जो kill करें, उन्हें rodenticide कहा जाता है, rodenticides कहा जाता है, rodenticide दो टाइप के होते हैं, कौन-कौन से, पहला होता है single dose, single dose और दूसरा हो multiple dose, multiple dose, ऐसे rodenticide जो एक ही dose में काम तमाम कर दें, that is zinc phosphide, zinc phosphide, ठीक है, और इस multiple के M को उल्टा करो, W, warfarin, warfarin is a multiple dose, इसका short exposure, इसको acute poison कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, acute poison, यानि कम dose में ही आपका काम तमाम हो जाएगा, चुहों का, तो that is single dose, multiple dose मतलब बहुत जाधी doses देने पड़ेंगी, warfarin, ओके, चलिए, अगला सवाल, fruit fly laid egg, कहां पर जो फल मक्ही है, वो अंडे कहां पर देती है, options are, inside the stem, फलों के उपरी, ने, inside the stem मतलब यहां पर हो जाएगा, तनों के अंदर, ठीक है, why making holes on the soft surface of the fruit, फलों की मुलायम स्टै पर छिद्र बना कर, या छेद बना कर, on the upper surface of the leaf, पत्ती के उपरी स्टै पर, या, ठीक है, दो दो बार हो गया, या none of these, none of these, कहीं और ही देती है, बताए, बतादो, fruit fly, यानि फल मक्ही कहां पर एग देती है, बिल्कुल, B answer जिन्नों ने भी किया है, वो सही है, तो जो फल मक्ही है, वो क्या करती है, पहले holes बनाती है, fruits के soft उस पे, और फिर वहाँ पर एग ले करती है, ठीक है, तो B answer सही हो जाएगा, अगला सवाल, which of the following is recommended for termite control, termite मतलब दीमक, इसे white ant भी कहा जाता है, तो यह जो termite control के लिए, कौन सा recommended है, यहां से, chlorpyrophosphon, melathion, या endosulfan, या phosphomidon, कौन control करता है दीमक को, तो यहां पर सही answer क्या हो जाएगा, हम, ओके, अनुज ने answer कर दिया है, उसके लावा, answer शुभम कुश्वाहा का सही है, very good, very good, अनमोल का भी सही है, तो chlorpyrophosphon, लिख लो, termite के लिए हम chlorpyrophosphon use करते हैं, termite में से एक और question आता है, कि ऐसा कौन सा कीट है, ऐसा कौन सा pest है, जो सभी parts को खा जाता है, सभी plants को खा जाता है, सभी plants के किसी भी part को खा सकता है, that is termite, और termite, जो की एक और question आते हैं termite से, termite जो है, वो isoptera order से belong करती है, Isoptera order मतलब इनके जो wings होते हैं वो equal होते हैं इनके जो punk होते हैं आगे पीछे वाले वो equal होते हैं इसके लावा termites को white ants भी कहा जाता है एक और question बनता है कि जो termite की queen होती है यानि queen termite queen termite उसे egg laying machine भी कहा जाता है क्या कहा जाता है egg laying machine अंडा देने वाली machine ठीक है ये 24 घंटे में 70,000 से 80,000 तक के number of eggs देती है कितने अंडे देती है 24 घंटों में 70,000 से 80,000 अंडे देती है ठीक है ये चीज़े आपको ध्यान में रखनी है इसके लावा termite is a polyfagus pest यानि polyfagus क्या होता है ये मैं जो भी आपको theory भी लिखवा रही हूँ यहाँ से questions आने के chances है इसलिए extra questions में लिखवा रही हूँ ठीक है तो polyfagus है ये यानि बहुत अलग-अलग type के खाना खाती है जो जो होती है इनकी colonies होती है colonies जिसे queen हो गया king हो गया worker हो गये worker हो गये soldier हो गये defense के लिए ठीक है जिसमें से queen question आते है कि इसको egg laying machine कहते है ओके fine अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर yes तो यहाँ पर कुछ और भी मैंने आपको table दिया है आपको pdf दे दूँगी मैं इसमें मैंने different chemical उसके जो विपारिक नाम है trade name है और यह kin pest को target करते हैं जैसे diachlorophose, fruit fly, aphid के लिए use होता है, melathion, mosquito के लिए use होता है chlorpyrophose जो है termite control के लिए देखो लिखा हुआ है seed treatment and termite control जो quinalfose है वो soil pest यानि grub बगएरा के लिए use होता है methane, parathion जो है locust और red hairy caterpillar के लिए use होता है ठीक है, okay then सबसे बड़ी बात है कि आपके बहुत सारे pesticide है जो multiple insect को target करते हैं आपको IARI का source उठाना है, मैंने भी आपको notes बना के दे दिये हैं, PDF दे दूँगी मैं यह वाली, ठीक है, तो यहां से आप learn करके जाना, trade name भी और target pest भी, ठीक है चलिए उसके बाद carbonate pest, अच्छा तुमसे यह भी question पूछे जाते है, पता कौन से वाले कि organo phosphate वाले कौन से है यानि किसके structure में phosphorus है तो monocrotophos, diamethoid, asciphate, phorate, methyl, dimetone यह सारे systemic organo phosphate है, अगर पूछा गया कि contact organo phosphate, तो यह सब है, melothion वगेरा और उसके अलावा कार्बामेट इंसेक्टिसाइड जैसे कार्बराइल है, कार्बो फिरोन है LD काब है, यह सारे कार्बामेट टाइप ओफ इंसेक्टिसाइड है तो यह आपको मिल जाएगी ठीक है, मैं आपको बता दूँगी लास्ट में हमारी कॉमिनिटीज है वहाँ पर मिल जाएगी, ओके टेलिग्राम पर भी मिल जाएगी, तो वो मैं आपको बता दूँगी अराम से, नेक्स्ट इस क्यालोसो बूचस चाइनेंसे इस अ स्टोर्ड ग्रेन पैस्ट और विच क्रॉप, कौन सी क्रॉप का स्टोर्ड ग्रेन पैस्ट है बताओ अच्छा, ओट्स का है, ग्राउट नट का है, मस्टर का है या चिकपी का है, तो हमेशा बताया था मैंने कि साइन्टिफिक नेम आपको आने चाहिए तो कैलोसो बूचस चाइनेंसे किसका साइन्टिफिक नेम है, ये पल्स बीटल का साइन्टिफिक नेम है ठीक है, हाँ, बताइए, पल्स, हाँ, एंडोसलफान बैन हो चुका है, बताइए हम, very good, D is the right answer ये किसके लिए यूज़ होता है, पल्सीज के यूज़ नहीं होता है, ये पल्सीज का stored grain pest है, यानि भंडार घर में जो कीट होते हैं, उनमें से पल्स बीटल, ठीक है, पल्स बीटल चाइना से आया था, इसलिए इसका species चाइनंस रखा, ओके, पल्स बीटल, ये पल्स बीटल जो है, ये फिल्ड में भी डैमेज करता है और storage में भी, यानि खेत में भी करता है, और बंडारन घर में भी ये डैमेज नुकसान पहुंचाता है, दोनों stages में ठीक है, अगला सवाल, NPV is used for the control of, जो NPV यानि nuclear polyhidrosis virus, ये इसका परियोग किसके नियंतरण के लिए किया जाता है, वेमिसिया टेबाकी, यानि सफेद मक्खी चिलो पार्टेलर्स, यानि मेस टेमबोरर, हेलिको वर्पा आर्मी जहरा, या विरा चोला आईसो क्रेट्स नुकलियर polyhidrosis virus आपको बता है, वैसे तो वाइरस, फंगस बेक्टीरिया, ये सब हमारे क्रॉप्स को नुकसान पहुझाते, डिजीज कॉस करते, पैथोजन होते हैं, लेकिन बहुत आरी स्पीशीज ऐसी भी हैं वाइरस की, निमाटोट्स की, फंगस की, जो हमारी फ्रेंड्स होती है, यानि नैचरल अनिमीज होती है, उनको हम पैस्ट को मारने के लिए कंट्रोल में ला सकते हैं, जैसे ये वाला वाइरस, नूक्लियर पैड्रो, पॉलिहड्रोसिस वाइरस, ये किसके लिए इस्तिमाल होता है, हेलिको वर्पा, आर्मी जैरा, बेसिकली लेपिडॉप्ट्रा जो ओर्डर होता है, उसमें भी, स्पॉडॉप्ट्रा और हेलिको वर्पा, तो हेलिको वर्पा होता है आपका फल छेदक, यानि फ्रूट बोरर ओके, तो एनपीवी जो है, वो एक तो दो टाइप का होता है एक H-A-N-P-V और दूसरा होता है S-N-P-V जो टोबैको केटरपिलर होता है तमाखू का जो लार्वा होता है, उसको और दूसरा होता है ये, हेलिको वर्पा आर्मी जैरा, किसका साइन्टिफिक नेम है फ्रूट बोरर का, इन दोनों के लिए सबसे ज़ादा कॉमनली इस्तेमाल किया जाता है, N-P-V ठीक है, ये वाइरस मार देता है इनको ओके, चलो अगला सवाल, which of the following is the carvamate insecticide ये तो अभी अभी बताया था कि निमल लिखित में से कौन सा carvamate कीट नाशक है, options are A, 4-8, B, carborail, C, endosulfan, या D, monokrotophos, कौन सा carvamate है, अच्छा, तुम्हें question बसंद आ रहे हैं, तो session को like कर दो, like or like बिल्कुल equal नहीं है, mobile hang हो रहा है, यार, तुम्हें add-on करवाना चीए था, अभी वो चलेंगी न, marathon चलेंगी, उसमें add-on recharge करवा ले न, ठीक है, questions, फिर net weight खतम हो जाता है, चलिए, so right answer is, carvamate Wi-Fi लगवालो, या तो फिर add-ons होते हैं, 50 GB के, वैसे 50, नहीं, 50 रुपीज का कितना GB मिलता है, है न, ऐसा-ऐसा कुछ-कुछ होता है, नहीं 50 GB, जो भी होता है, करा ले न, चलो, then next is, birachola isocrate is a harmful pest off, यह जो birachola isocrate है, यह किस फल का हानी कारक कीट है, options are a, guava, अमरूद का, b, orange, संतरे का, c, अनार का, या d, नाश्पती का, किसका है, बताइए, हुँँँँचलो, चलो, बताओ, 5G free है यार, पर village में न, 5G का range नहीं पगड़ता है, मुझसे पूछो, जब मैं घर जाती हूँ, न, मेरा 5G, 5G चलता नहीं है, जादा, कहीं-कहीं पर पगड़ता है, signal कहीं पर 4G हो जाता है, खुछ से, तो बिल्कुल right answer is, c, अनार का, यह अनार बटरफ्लाई का scientific name है, ठीक है, तो विराचोला आइसोक्रेट, अनार का, यानि पोमिग्रिनेट का major insect pest है, बैगिंग इसके लिए इस्तेमाल करते हैं, इसके control के लिए, अगला सवाल है, insect pest control by using light traps, इस जो प्रकाश पाश होता है, light trap, light trap में हम यूज करते हैं, वो कौन सा method होता है, क्या वो chemical control है, racinic niantran, क्या वो mechanical control है, है ना, क्या वो biological control है, jaivic niantran, या इन में से कुछ भी नहीं है, बताए, कौन सा control है, very good, कौन सा control है, mechanical control है, अच्छा, यहाँ पर अगर mechanical ना छोड़के physical option में आएगा, तो physical पर टिक करना, क्योंकि जो book मैंने देखी थी, उसमें physical answer सही दिया हुआ था, maybe answer की वहाँ से note हो, तो, या तो mechanical ही होना चाहिए, उसका है, उसका है, उसका है, mechanical ही है, ओके, चलिए, अगला सवाल है, holtiers are present in which insect order, holtiers किस गंड के कीटों में पाया जाता है, options are, A, hymenoptera, B, lapidoptera, C, colioptera, या D, diptera, holtier जो है, किस में पाया जाता है, यह wing types है, आपके morphology वाले topics से आते हैं, ठीक है, अभी हम genetics भी करेंगे, plant breeding भी करेंगे, क्यों बोले हूँ, करेंगे, ठीक है, पहले इसको कर लो, ठीक है, very good, किस में होते हैं, option number D, diptera में होते हैं, यानि जो आपकी house fly है, या mosquito है, उन सब में holtiers होते हैं, holtiers क्या होता है, और इसके अलावा क्या-क्या questions बन सकते हैं, वो मैं आपको लिखवा देती हूँ, एक तरफ लिखो wing type, ठीक है, अगर आपको wing type, यानि पंकों के प्रकार से question आता है, तो अब इस table से आपका ये सारा topic clear हो जाएगा, ओके, चलिए, तो सबसे पहले हमने पढ़ा, haltears किसमें होते हैं, haltears, haltears होते हैं diptra में, यानि मक्खी वगरा में, haltears में क्या होता है, अगर ये पंक है, तो उसमें से आगे वाला पंक तो अच्छा हासा होगा, पीछे वाला पंक जो है, वो degenerate हो जाएगा, ये जो पीछे वाला पंक है, ये खतम हो जाएगा, इसमें रुकावट आ जाएगी, ये उड़ने के काम नहीं आएगा, इन पंकों को कहा जाता है, haltears hind wings को, ठीक है, इसके अलावा, अगर तुम से पुछा, illatra, illatra, तो देखो, illatra किस से मिलता जुलता है, callioptra से मिलता जुलता है, ठीक है, illatra का मतलब होता है, strong, तो बहुत ही जादा सक्त जो पंक होते हैं, वो किसके होते हैं, illatra के, callioptra के, e और e को मिला लो, यानि जो bring होते हैं, beetles होते हैं, और जो weevils होते हैं, उनके पंकों के प्रकार होते हैं, illatra, उसके बाद एक और टाईप आता है पंकों का,am, illatra,am, illatra, ham मतलब आधा, आधे सक्त होते हैं, यानि इनके जो पंक है, वो आधे hard होंगे, कठोर होंगे, और आधे soft होंगे, ठीक eh, आधे पंक होता है यह बग्स में होता है ठीक है है मिलाइट रा सफेद मक्खी में होता है वाइट फ्लाई में एफिड में होता है हॉपर्स में होता है हॉपर्स में और देखो हैमिप्टरा और हैम इलाइटरा हैम हैम को आपस में जोड़ लो तो जो हैमिप्टरा और के पेस्ट होते हैं यह insect होते हैं, उनमें hem elitra type of punk होते हैं. उसके बाद एक और type है, that is tagmina, tagmina. ठीक है, तो ऐसे याद रखना, मैं गई कहाँ पर? मैं गई मीना भजार, कहाँ गई मीना बजार, वहाँ पर मुझे बहुत सारे cockroach मिले, ठीक है, se punk होते हैं और टेग्मीना sanitation मतलब होता है बहुत ही लेदरी पंख होगे ना बहुत जाद मोटे होंगे बीटल जैसे बढ्रिंग जैसे ना बहुत पतले होंगे यसे लेदरी से होगे ठीक है तो cockroach और gross hopper में यह होते हैं ठीक है तो यही जाधा तर पूछा जाता है तो यही वाले करना अगला सवाल How much moisture should be there to store wheat? अगर आपको गेहों को भंडार घर में रखना है तो उसमें नमी की मातरा कितनी होनी चाहिए? क्या उसमें 8% होनी चाहिए? 10% होनी चाहिए? 12% या 15% कितनी % की नमी होनी चाहिए? fringe type होता है thrips में ठीक है? free, free और 3 free और 3 तो free और 3 को आपस में जोड लो जो fringe wings होते हैं fringe मतलब इस तरीके के होंगे? छोटे छोटे से punk होंगे और उनमें बाल लगे होंगे ठीक है? ऐसे छोटे-छोटे से punk और ये किस में होते हैं? thrips में होते हैं 3 और free ठीक है? ये आपस में जोड लेना ओके जी? तो कितना %? 10% का moisture होना चाहिए? कितना? 10% का भी वाले सही है अगला सवाल Which of the following pest causes more damage to the wheat crop? इनमें से कौन सा कीट ऐसा है? जो गेहू की फसल को अधिक हानी पहुँचाता है तो क्या वो thrips है? क्या वो cut warm है? क्या वो termites है? दीमक या क्या वो grass hopper है? इनमें से कौन सा कीट गेहू को सबसे अधिक नुकसान पहुँचाता है? बताइए Yes, average लेंगे, 10% लेंगे वैसे तो अगर seed को store करना हो तो हमें 8-13% तक का हो जाता है लेकिन अभी the most appropriate answer is 10% तो बिलकुल C is the right answer जो termite होती है, दीमक होती है वो गेहू को सबसे जाधा नुकसान पहुँचाती है तो termite is a major pest of wheat अगला सवाल, which of the following is the most evolved insect order अगर निमल लिखित में से कौन सा सबसे अधिक विक्सित कीट गण है तो options हैं, हाइमनौप्टरा, प्रोटिूरा, ओडोनेटा या हैमिप्टरा कौन सा गण है इन में से जो सबसे जाधा evolve हुआ है बताइए very good, सूर्य प्रताब, answer आ चुका है it is हाइमनौप्टरा हाइमनौप्टरा से एक और question बनता है आपने पढ़ लिया वो तो marathon में हाइमनौप्टरा, honey bee honey bee का order है वैसे तो लेकिन यहाँ से question आता है ants का भी है, वास्ट का भी है ठीक है, silk moth का भी है लेकिन question आते है कि ऐसा कौन सा pest है ऐसा कौन सा insect pest है जो एक लौता ऐसा pest है इसमें जो harmful है अभी तक honey bee भी beneficial insect में आती है ठीक है, silk moth भी आपकी beneficial insect में आती है ठीक है, लेकिन वास्प भी beneficial में ही आती है लेकिन जो mustard soft fly है mustard soft fly soft fly वो भी hymenoptera order से बिलॉंग करती है और वो खतरनाक है harmful pest है hymenoptera order का तो this is important ओके और mustard क्योंकि ये और इसके जो larva होते है mustard soft fly के उन्हें grub कहा जाता है क्या कहा जाता है grub जैसे honey bee के उसको grub कहा जाता है ठीक है चलिए बाकी ordoneta में क्या आता है protura जो है वो wingless होता है उसमें punk नहीं होते है protura order में और punk नहीं होते है और antennas भी नहीं होते है जो antennas है ना वो absent होते है नहीं मौजूद होते है antennas protura order में ठीक है ये कौन से order में कौन सी class में आता है a terry gota जहां पर पंक नहीं होते हैं, ओके, तो ये सारी चीज़े learn कर लेना, उसके बाद auto neta में dragonfly आती है, करवा चुकी है, तो orders में से भी question बन जाते हैं, अगेन question आता है, which of the following is carbamate insecticide, निमल लिखित में से कौन सा carbamate pesticide है, या कीट नाशक है, क्या वो chlorpyrophos है, क्या वो LD carb है, क्या वो cypermethrin है या वो dimethoate है, तो आपको मैंने table दे दिये हैं, ठीके, आपको क्या करना है, कौन से organo chlorine है, कौन से organo phosphate है, जिसे endosulfan भी organo chlorine में ही आता है, ठीके, कौन से carbamate वाले हैं, कौन से systemic है, contact है, वो आपको ध्यान में रखना है, तो भई, कारबामेट वाला LD काव आ जाएगा, ठीके, अगला सवार, Aries vitela is the pest of which crop, यह जो Aries vitela है, यह कौन सी fustle को damage करता है, हानी पहुंचाता है, options आर A, कपास, cotton, B, मुंफली, groundnut, C, bangan, brinjal, या D, soya bean, किस में नुकसान पहुंचाता है, बताइए, तो यह जो Aries vitela है, यह किसका scientific name है, spotted wall worm का, किसका scientific name है, spotted wall worm का scientific name है, और wall worm किसके होते हैं, कपास में होते हैं, किसमें होते हैं, कपास में होते हैं, तो A is the right answer, अगला सवाल, which of the following is an example of transgenic BT cotton, इन में से, जो BT का पास है, वो कौन सा वाला है, तो क्या वो लक्षमी variety है, क्या वो सुविन है, क्या वो संकर चार है, क्या वो ball guard है, ball guard, बताइए, कौन सा वाला है, transgenic, transgenic का मतलब है, उसमें कोई gene डाली गई है, इधर से उधर, trans का मतलब होता है, इधर से उधर करना, transfer करना, किसको transfer कर रहे हो, genes को transfer कर रहे हो, तो आपके syllabus में एक transgenic topic भी है, उसके examples learn कर लेना, ठीक है, मैं भी यहाँ पे add कर दूँगी examples, okay, PDF आपको telegram पे बिलेगी, last में दिखा दूँगी, community पे भी मिल जाएगी, last में दिखाऊंगी, ठीक है, कि कहां पे join करना है, चलिए, तो free PDF मिल जाएगी, tension वाली बात नहीं, अभी पढ़ने पे ध्यान दो, okay, चलिए, तो बिलकुल D is the right answer, ball guard जो है, वो BT cotton का example है, अगला सवाल, which of the following pesticide is used for seed treatment, for the control of sucking insect या pest, मतलब इन में से कौन सा कीट नाशिक ऐसा है, जो चूसने वाले जो कीट होते हैं, उनके लिए seed treatment में उसको, उसमें प्रयोग किया जाता है, कंट्रोल करने के लिए, नियंतरित करने के लिए, तो fenvalerate, imidacloprid, endosulfan या इन में से कोई भी नहीं, बताईए, बतादो बतादो और एक सेकिंड लगेगा, session को like भी कर दो अगर questions पसंद आ रहे हैं, ठीक है, विलकुल B is the right answer, imidacloprid का इस्तिमाल करते हैं, हम sucking pest को, यानि ऐसे pest जो solid food नहीं खाते हैं, liquid food खाते हैं, उनको मारने के लिए, अगला सवाल, which of the following is an ideal trap crop for the tomato fruit borer, जो tomato का फल छेदक है, उसके लिए कौन सी जो जाल फसल है, trap crop है, वो सबसे जादा इस्तिमाल की जाती है, कौन सी उप्यूक्त है, ideal है, options are a, cauliflower, full goby, b, सूरज बुखी यानि sunflower, c, tobacco यानि तंबाखु, या d, गेंदा, यानि marigold, तो आपको क्या करना है यहां पर, trap crops learn करनी है, major major crops की, ठीक है, trap crops, क्या होती है, trap crops, trap crops क्या होती है, जैसे आपकी ये main crop है, ठीक है, आपको अपनी main crop को बचाना है, तो इस main crop को बचाने के लिए, आप एक दूसरी किसी, इसके कम crop को जो है, वो कुर्बान कर दोगे, ठीक है, अब ये trap crop ऐसी है, कि कीट को वो भी अच्छी लगती है, ठीक है, वो crop crop को बचाना है, किस से, spotted wall warm से, spotted wall warm से, अभी जो आपने पढ़ा ना, areas, तो आप क्या करोगे, यहाँ पर भिंडी लगा दोगे, ओकरा, भिंडी लगा दोगे, अब ये जो spotted wall warm है, इसको भिंडी भी पसंद है, ये भिंडी खाएगा, और बस, इसका पेट भर जाएगा, हमारी cotton बच जाएगी, यह कहीं थोड़ा दूर लगा दो, वहाँ को चला जाएगा, ओके, तो हम क्या करते हैं, अपनी crop को protect करने के लिए, किसी और को कुर्बान कर देते हैं, ओके, that is trap crop, ओके, now, नहीं, inter crop नहीं लगाएंगे, बिल्कुल भी नहीं, trap crop is not inter crop, की बीच में लगा दी, ठीक है, हमेशा boundary पे लगानी होती है, ताकि अंदर गुस गई वो बीच में, तब तो वो चलते चलते कहीं भी पहुंच जाएगी, हमेशा बाहर लगानी है, boundary पे, तो निमा टोड के लिए भी मैरी गोल्ड जो है, वो बहुत best trap crop है, अगर आपको निमा टोड से बचाना है न, अपनी crops को, तो आप trap crop मैरी गोल्ड यूज कर सकते हो, ठीक है, चलिए, next question, in which crop is the outbreak of white grub pest is more, जो सफेब गिडार होता है, white grub जो होता है, hollow tree चिया, वो किस, उसमें, उस कीट का प्रकोप जो है, कौन सी फसल में अधिक होता है, बताइए, ground nut, mungfali, इसमें मैं table add कर दूँगी, ठीक है, चलिए, gram में, radish में, या mustard में, किसको करता है, very nice, किसको करता है, ground nut को, mungfali को करता है, A is the right answer, ठीक है, next, which of the following is an eco-friendly insecticide, इन में से eco-friendly insecticide कौन सा है, endosulfan, diamethoate, chlorpyrifos, या nimbisidine, चलो, half time जो है, वो 15 मिनिट में हो जाएगा, उसके बाद हम genetics करेंगे, ठीक है, genetics करेंगे अभी, तो eco-friendly वाला कौन सा है, D is the right answer, very good Manisha, so यहाँ पर जो nimbisidine है, ओके, वो eco-friendly, यह, eco-friendly मतलब जिसका पर्यावरन पे, environment पे फर्क ना पड़े, ठीक है, तो यह वाले organic होते हैं, इसके अलावा और भी हैं आपके organic, this, यहाँ से, this is very important, यहाँ से आपके questions बनते हैं, पहला आगया nicotinoid, ठीक है, nicotinoid जो है, जो तंबाकु होता है, टोबैको होता है, उसकी root से बनाया जाता है, टोबैको की root से, उसके बाद आता है, अजादी रच्तिन, यह seed and leaves of neem, जो neem के बीज होते हैं और पत्ते होते हैं, उनसे बनाया जाता है अजादी रच्टिन उसके बाद है रोटे नॉइड्स या रोटे नॉन इन्हें जडों से बनाया जाता है एक लग्यूमिनेस प्लांट्स होते हैं लॉंगो कार्पस और डैरिस अलिप्टिका इनकी जडों से बनाया जाता है रोटे नॉन को और ये सबस का फूल होता है उसका इस्तेमाल करके इन कीट नाशकों को बनाया जाता है यह जो चारों है निकोटिनॉइड अजादी रच्तिन रॉटेनॉइड पाइरेट्रोइड यह सारे क्या है यह कीट नाशक है इंसेक्टी साइड है यह सारे इंसेक्टी साइड किसी प्लांट की मैध से किसी प्लांट को यूज करके बनाए गए हैं तो इन्हें कहते हैं बोटानिकल्स क्या कहते हैं बोटानिकल्स अगला सवाल है पिरोमोन ट्रैप्स अट्रेक्ट जो फिरोमोन ट्रैप होते हैं वो किसे अकरशित करते हैं ऑप्शन्स क्या वो फिमेल मौथ को करते हैं अट्रे सबसे पहले यहां पर, नीम से ही बनता है, नीम से, दरक शिंदा, चिंदे, दरक, ठीक है, अच्छा सुनो, अब मेरी बात, फिरोमोन क्या होते हैं, फिरोमोन, फिरोमोन ना हॉर्मोन ही होते हैं, हॉर्मोन, इन्हें कहा जाता है, एक्टो हॉर्मोन, एक्टो मतलब बाहर, तो तो जो female insect होती है वो in hormones को ज ju чего हम खुष होते हैं तो हमारे अंदर भी ऐसे dopamine release होता है न거를 तो वैसे ही insects जो हैं वह hormone को बाहर स्गुएड करते हैं हमारे तो अझा बहुते सिक्रेड आब वह क्या करते बाहर सिक्रीड करते एक्टो हॉर्मोन और उनसे कौन अट्रेक्ट होते हैं मेल अट्रेक्ट होते हैं अगर तुम से पूछा जाएगा कि फिरोमोन ट्रैप्स जो होते हैं वो कौन सा मैथर्ड है पेस्ट कंट्रोल का तो वो मेकानिकल मैथर्ड है ठीक है फिरोमोन ट्रैप इस अ मेकानिकल बटरफ्लाइ तितली या हाउस फ्लाइ ग्रेलु मक्ही या मधु मक्ही हनी भी या बग्स बताओ स्पॉंजिंग टाइप के मुखंग किसमें पाए जाते हैं पताइए बताइए अगर माउथ पाट से कोई भी क्वेशन आता है तो अब आपको वो करके आना है इस क्लास के बाद सभी माउथ पार्ट से याद करवारियों में आपको चलो लिखो तो माउथ पार्ट्स चार पांच छे माउथ पार्ट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने है सबसे पहला है biting, biting and chewing, ठीक है, दूसरा है आपका chewing and lapping, chewing and lapping, तो biting का मतलब, bite होते हैं काटना, है न, bite मतलब काटना, तो काटने और चबाने वाले किसमें होते हैं, टिडडे में होते हैं, ग्रास होपर में, यह सबसे primitive type है, सबसे पुराना, इसके लावा cockroach में होते हैं, ठीक है, तिलचिटे में, टिडडे में, दीमक में भी यही होते हैं, termites में, ठीक है, उसके लावा locust में, ठीक है, जो locust होते हैं, इन सब में maximum में, बीटल्स होते हैं इन सब में maximum insect में क्या पाए जाते हैं biting and chewing type यानि काटने और चबाने वाले chewing मतलब चबाना उसके बाद है chewing and lapping lapping का मतलब होता है चाटना lapping का मतलब क्या होता है चाटना तो ऐसे याद रखना कि जैसे जो honey होता है honey bee में, madhu, makhhi में किसमें होते हैं honey bee में, madhu, makhhi में होते हैं ये तो हो गया biting and chewing और chewing and lapping आपको पता है honey bee जो होती है वो क्या करती है वो पोलंस को सिर्फ चाटती है और बस चबा जाती है उसको काटने की जुरूरत नहीं पड़ती काटने के ज़रूरत वहाँ पर पड़ती है जहाँ पर कोई solid food खा रहा है हड़ी खा रहा है या कोई दूसरे insect को खा रहा है तो ये सारी चीजें किसमें होगी आपकी जैसे lady bird beetle है beetles है उन सब में होगा इतना समझ में आ गया now next next होता है as for sponging and as for siphoning तो ये दो टाइप होते हैं sponging और siphoning तो जब भी आप एक सुंदर सी तितली को देखते हो है ना उसको देखते हो तो आप क्या करते हो अपना phone निकाल लेते हो तो phone से याद रखना phoning phone निकाल लेते हो तो जो siphoning है वो butterfly यानि तितली में और ततईया में butterfly और moths में होती है और sponging sponge आप कब यूज करते हो जहाँ पे गंदगी होती है वहाँ पे आप sponge का इस्तिमाल करते हो चाहे वो bathing sponge है चाहे वो पोचा लगाने वाला sponge है तो जो house fly होती है मक्खी होती है उसमें ऐसा एक sponge टाइप लगा होता है किसमें मक्खी में तो मक्खी का है आपका sponging और phoning is butterfly and moth ठीक है उसके बाद एक सबसे important जो आपके mouth parts है वो है piercing and sucking piercing and sucking and second one is rasping and sucking ठीक है piercing का मतलब होता है चुभाने वाले चुभाने वाले and sucking का होता है चूसने वाले ठीक है ओके रास्पिंग का मतलब होता है चीरने वाले और sucking का मतलब चूसने वाले तो इन दोनों में क्या फर्क है रास्प और थृप ठीक है पपर से जोड़ लो इसमें सिर थृप आता है पीर्सिंग सकिंग में हैमिप्टरा और सारा और मॉस्किटो होता क्या है पीर्सिंग मतलब चुभाना तो ये जो सफेद मकھی है ऐफिड है, hopper है, mosquito है, इन सब के पास एक सुई जैसा structure होता है, जिसे stylate कहते हैं, यह जो नीडल-like structure है, सुई जैसा structure है, stylate, यह जो है, वो अंदर चुभाते है, plant के, पहले चुभाते हैं, उसके बाद चूशते हैं, ठीक है, तो जो भी हैमिप्टर ओरडर है, ऐफिड, मेंडिवल एपसेंट होता है और स्मिट्रिकल माउथ पाट्स होते हैं और वो चीर फाड कर देता है तो इसमें आते हैं आपके थ्रिप्स ओके चरिए तो यह माउथ पाट्स भी हो गए आपके अगला सवाल है विच पेस्ट इस कंट्रोल बाए फ्लडिंग ओफ दो फिल्ड किस कीट का नियंत्रन खेत में पानी भरकर किया जाता है बताईए दीमक, तर्माइट्स का सफेद गिडार यानि वाइट ग्रब का, C इस बग और A and B, बोथ A and B, बताईए जल्दी बताओ, फ्लडिंग ओफ दा फिल्ड, अगर एंटोमोलाजी से सबसे लदा क्वेशन आते हैं, वो IPM से आते हैं, कंट्रोल से आते हैं, ट्रेड नेम से आते हैं, मॉर्फॉलोजी आपको मैं करवा चुकी हूँ, ठीक है, बिलकुल दोनों के लिए यार, जल्ड और वाइट गरब दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, फ्लडिंग, बिलकुल पानी को भर दिया जाता है, क्योंकि ये स्वाइल में रहते हैं, जो सफेद गिडार होता है, वाइट गरब, वो भी स्वाइल में मिट्टी में रहता है, और ये जो दीमक होती है, भी मिट्टी में ही अपना वो बनाती है टर्मेटोरिया बुरा एक वो पहाड सा नहीं बनाती मिट्टी का तो वो भरके खतम हो जाता है ठीक है अगला है बीटी कैबेज इस डेवलाप्ट अगेंस्ट जो आपकी बीटी पत्ता गोबी है वो किसके खिलाफ तयार की गई है क्य वो DBM यानि Diamond Back Moth के खिलाफ डेवलाप की गई है क्या वो Aphyts के खिलाफ डेवलाप की गई है या Tobacco Caterpillar के अगेंस्ट डेवलाप की गई है है हमिप्ट्रा में आपके कौन कौन से पैस्ट आते है जो आपका हमिप्ट्रा ओर्डर है है हमी मतलब आधे विंग घमिलाइट्र hopper, leaf hopper, उसमें आते हैं आपके jacids, ठीक है, और उसमें आते हैं आपके bugs, तो ये सारी जो insect हैं वो hemipto order में आते हैं, लिख लो, ओके, चलिए, BT cabbage जो है, बिलकुल diamond back moth के against develop की गई है, चलिए, अगला सवाल है, अब मैं आपको plant breeding के कुछ questions revise करा रही हूं, जो मेरी daily class देखते थे, 6 वजे, देखते आ रहे हैं, देखते रहेंगे, उनको तो ये सारे questions फिर भी मैंने करवा दिये हैं, एक बार आप भी इसको revise कर लो, क्योंकि ये most important question मैंने जो 10-15 दिन करवाए थे, ये सबसे जादा important questions है, genetics और plant breeding के, ठीक है, सबसे पहला, artificial hand pollination of date palm was done by, जो खजूर में कृत्म हाथ परागन जो है, किसके द्वारा किया गया था, तो babylonians और acyrinians, ठीक है, answer आ चुके है, D, answer सही है, दोनों ने ही artificial hand pollination किया था मिलकर, अगला है, who was the first to demonstrate sex in plants and suggested crossing, कि इनों ने जो है, अंतर दिया कि ये नर fool है, ये मादा fool है, ये नर अंग है, plants में ये मादा अंग है, और सबसे पहले किसने बोला कि crossing कर सकते हैं हम, बताईए, babylonians, tea night, camera rears या cold rooter, बताईए, देखो आपके लिए बहुत सारे questions है, जब तक मेरी 4 बज़े BEO की paid की class भी है, जो भी paid class के बच्चे है, उससे पहले जितना भी हो पाएगा, मैं लगातार आपको करवाती रहूँगी, ठीक है, बिलकुल camera rears, camera rears ने सबसे पहले बताया था, कि भई हाँ, plants में भी sexes होते हैं, नर अलग, मादा अलग, और उनमें crossing की जा सकती है, ठीक है, चलिए, अगला सवाल, who developed first inter-specific hybrid, पहला inter-specific hybrid या संकर जो है, वो किसने बनाया था, क्या रिंपू ने बनाया था, number B, Mendel ने बनाया था, number C, T.A. Knight ने बनाया था, या number D, Thomas Fairchild ने बनाया था, किसने बनाया था, पहला inter-specific संकर, बिलकुल, very good, किसने बनाया था, D, answer सही है, है ना, Thomas Fairchild ने बनाया था, अब होता क्या है, ये सब को पता है, कि dianthus जो है, वो species है, sorry, genus है, और जो Barbatus है, वो आपका क्या है, species है, into, dianthus, dianthus आपका genus है, karyophyllus, karyophyllus आपका species है, ठीक है, तो कहा गया है, कि ये जो inter-specific hybrid है, वो किसने बनाया था, यानि दो प्रजातियों या species के बीच में जो cross था, दो अलग-अलग species के बीच में जो cross था, वो किसने बनाया था, तो वो बनाया था, Thomas Fairchild ने, और उसका नाम रखा था, Fair Childs Mule, क्या रखा था, Fair Childs Mule, ठीक है, तो पहला inter-specific hybrid जो है, वो इन्हों ने बनाया था, Thomas Fairchild ने, दो species के बीच में, रिम्पू ने जो है, पहला inter-generic बनाया था, inter-generic, ठीक है, दो genus के बीच में, यहाँ पे तो genus एक ही है, यहाँ पर जो रिम्पू ने बनाया था, tritical, उसमें genus भी अलग-लग है, एक triticum है, एक sikail है, अलग-लग genus है, समझ गे, चलिए, खचर नहीं है यह, बगवान, खचर नहीं है, यह जो मूल होता है, यह खचर वाला मूल नहीं है, बाप रे, बाप रे, dianthus cariophilus dianthus cariophilus पता क्या होता है carnation जो fool होता है na carnation का इतना सुंदर सा उसको तुमने खचर बना के रख दिया fool होता है carnation का ठीक है into dianthus barbatus dianthus barbatus भी एक fool ही होता है और उस fool को कहते है sweet william sweet william जब carnation और sweet william में cross कराते हैं तो fair childs का mule बनता है fair child ने खचर नहीं बनाई थी please उपर से Thomas fair child रो रहा होगा कि मैंने fool हों पे काम किया और इन्हों ने मुझे plant breeding चल रही है यहाँ पे animal breeding नहीं चल रही है चलो okay next first plant breeding company was established in which country जो पहली पादव प्रजनन की जो company थी वो किसने और कब बनाई थी या सॉरी कब तो चोड़ो देखे कब नहीं पूछेगा कौन सी country में बनाई थी क्या वो औस्ट्रेलिया में बनाई गई थी क्या वो फ्रांस में बनाई गई थी स्विजर लैंड में या चाइना में इतना मैं बता देती हूँ कि जो पहली पादव प्रजनन company थी वो विल मौरिन ने बनाई थी किसने बनाई थी विल मौरिन ने डेवलाप की थी कौन सी country में की थी very good भी वाले सही हैं फ्रांस में की थी कहां पर फ्रांस में की थी अगला सवाल who used artificial hybridization in fruit crop for the first time जो फल होते हैं उनमें किसने सबसे पहले संकरन करवाया था खुद से संकरन करवाया था तो किसने कराया था बता दो T.A. Knight ने कराया था Mendel ने कराया था Darwin ने कराया था या विल मौरिन ने कराया था बताइए प्रोजेनी टेस्टिंग भी बिलकुल प्रोजेनी टेस्टिंग भी विल मौरिन ने ही दी है उन्हें इसलिए प्रोजेनी टेस्टिंग को विल मौरिन आइसोलेशन प्रिंसिपल भी कहा जाता है वेरी गुड सबका अंसर सही है T.A. Knight याई Thomas Andrew Knight उन्हों ने सबसे पहले फलो में फ्रूट क्रॉप्स में आटीफिशल हाइब्रिडाइजेशन यूज की थी अगला सवाल रिम्पू मेड फर्स्ट इंटर जेनरिक हाइब्रिड बिट्वीन वीट आड कहा गया है जो रिम्पू ने पहला इंटर राई सुनो मेरी बात वीट का अगर आपको scientific name बता होगा Tritium estivum तो ये है आपका genus tritium ठीक है estivum इसका हमें मतलब नहीं है इंटू राए राए का scientific name होता है scakail cereal але तो tritium का treaty लिया है उन्होंने treaty और sikail का kale लिया है kale तो ये मिलकर बन गया Tritical तो wheat और rye के बीच में क्या बना है? पहला intergeneric hybrid बना है समझ गए? रिम्पू ने बनाया है Tritical और genus है Triticum, C-Cale समझ गए? चलिए अगला सवाल विल्मौरिन developed the progeny testing in भई ये तो आमने अभी अभी किया कि विल्मौरिन ने संतती परिक्षंट जो है उसको बनाया था लेकिन कौन सी फसल में बनाया था? wheat यानि क्या गेहू में बनाया था? मेज मक्का में बनाया था? C, mango में, आम में बनाया था? या D, sugar wheat में? जो आपका मीठा चुकंदर होता है ना? उसमें बनाया था? बताईए, किसमें बताया था? क्या speed दीरे गरों थोड़ी सी? हम, चलो, sugar wheat है ना? लिख लो हिंदी वाले, मीठा चुकंदर जो मीठा चुकंदर होता है ना? उसमें ये संतती परिक्षंट दिया गया था विल्मौरिन ने दिया था अगला सवाल वियक्तिगत पॉधे के चयन के लिए जो शुद्वशक्रम सिधान्त का प्रस्ताव किस ने दिया था? तो options हैं, मैंडल ने दिया था हिंदी वाले ऐसे सुनलो यार, मैंडल मैंडल ही होता है ना? जॉन्सन ने दिया था जॉन्सन क्या कैमरा रियस ने दिया था या विल्मौरिन ने दिया था किस ने दिया था प्योर लाइन थियोरी? बिल्कुल जॉन्सन ने दिया था किस ने दिया था? जॉन्सन ने और जॉन्सन ने किस में दिया था? प्रेंच बीन में दिया था फ्रांस बीन में, राजमा में, कौन सी वराइटी थी, प्रेंसेस वराइटी थी, अगला सवाल, फू प्रपोस्ट दो मल्टिपल फेक्टर हाइपोथिसिज, ठीक है, यह जो साइंटिस्ट के नाम है, मैंने हिंदी में ट्रांसलेट नहीं किये, अब नाम तो सब हिंदी इंगलिश में लिखी लेते हैं, हाँ, तो जो भी एक दो बोल रहे हैं कि मैं हिंदी में आप्शन, तो मैंडल तो मैंडल है रहा, इतना तो मत करो, चलो, तो गेहु में बहु गुनक परिकल्पना का प्रस्ताव किस ने दिया था, बेटसन ने, मैंडल ने, डेवनपोर्ट ने या निलसन ने, तो वेरी गुड दिशा सिंह का आंसर, विद्या इशांग, राइट आंसर इस निलसन एहले, पूरा नाम क्या था, निलसन एहले नाम था, निलसन एहले, तो निलसन एहले ने गेहु में बहु गुनक परिकल्पना, यानि मल्टिपल factor hypothesis दिया था वही मेंडल ने कहा था मेंडल मेंडल ने simple सी चीज कही थी मेंडल ने कहा था एक gene होती है एक कारक होता है और वो एक लक्षन को नियंत्रित करता है यानि one gene one trade को control करता है इतना मेंडल ने कहा था लेकिन निलसन एहले ने बताया ऐसा नहीं है कई जगा पर ऐसा भी है कि बहुत सारी genes यानि multiple factors बहुँ गुणिक बहुत सारी genes जो है वो किसी एक करेक्टर को मिल के control भी करती है और उस situation को उस inheritance को कहते है multiple factor inheritance hypothesis या polygenic inheritance उसे ही कहा जाता है ठीक है चलिए अगला सवाल है gene responsible for the devorphism found in the Japanese wheat variety which is जो गेहूं होते ना गेहूं उनमें जो बौना पन है वो जो छोटी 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 varieties बनी है बौनी किसमें बनी है गेहूं की उसमें से जो gene डाली गई है वो कौनसी किसम से वराइटी से ली गई है बताये सो नालिका से ली गई है dg bhojan norinten या i-r8 कहां से ली गई है पीटा polygenic inheritance इसे ही कहते है ठीक है बिलकुल norinten poly का मतलब होता है poly मतलब many यानि अनेक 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 ठीक है पे तेरे की रुप जाओ many मतलब बहुत सारी अनेक genic मतलब genes genes कारक बहुत सारी genes तो कहा गया है जब बहुत सारी genes मिलकर control करती है यानि नियंत्रित करती है सिर्फ एक single character को एक लक्षन को control करती है तो उसे कहा जाता है polygenic inheritance जब एक gene एक लक्षन को control करें तो उसे कहते है monogenic simple सी बात है एक gene और एक लक्षन एक trade is equal to monogenic many genes बहुत सारी genes is equal to one trade इसे कहते है polygenic inheritance polygenic और polygenic को ही आप बोल देते हो multiple factor multiple मतलब बहुत जादा Mendel ने factor बोला था genes को और multiple factor hypothesis तो यह एक ही बात है polygenic और multiple factor एक ही बात है निलसन अहले ने दी थी clear हो गया हम चलिए अगला सवाल है यह तो हो गया न आपका नौरिंटेल अच्छा डीजी बूजन जो है वो इस का है दान का ठीक है अगला nobelization in sugar can include sacrum barberry and dash आपको पता है पहले जो गन्ने होते थे ना वो मीठे नहीं होते थे हमारी side ठीक है बहुत ही जादा मिठास नहीं होती थी उनमें उनकी पैदावार बहुत जादा होती थी इल्ड बहुत जादा होती थी लेकिन मिठास नहीं होती थी तो उसके लिए ये nobelization किया गया है ना मतलब एक वीकन से एक बदलाव लाया गया मतलब बहुत बढ़ी चीज़ हो गई थी ठीक है वो किसके बीच में होई थी सेकेरम बार्बिरी एंड दूसरा क्या है सेकेरम नॉबिली सेकेरम सटाइवं सेकेरम ओफिस इनारम या ओल आफ दीज तो किसके बीच में होई nobelization सेकेरम ओफिस इनारम ठीक है तो C is the right answer अगला सवाल the process of bringing a wild species under human management is referred to as acclimatization यानि अनुकूलन, introduction यानि परिचय, domestication यानि ग्रामन्य या selection या वरण या चयन जब आप किसी wild किसी जंगली प्रजाती को मानप्रवंदर में लेकर आते हूं तो उसे क्या कहते हैं उसे domestication कहते हैं ग्रामन्य कहते हैं अगला सवाल जो induced mutation होती है जो हमने खुद करवाई होती है with the help of some mutagens तो वो induced mutation का केवल कितना परतीश जो है फसल सुधार में उप्योगी है, useful है, options है 1%, 10%, 0.1%, 0.01% इसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि physical mutagens कौन से होते हैं भौतिक वाले mutagens और chemical mutagens कौन से होते हैं ठीक है, chemicals वाले रसाइनिक तो physical में आपकी radiations आती है, radiations ठीक है, ये जो radiations होती है, ये दो टाइप की होती है एक होती है ionizing radiation और एक होती है non-ionizing radiations non-ionizing radiations, non-ionizing radiations के अंदर आपकी UV radiations आती है UV radiation इसके इलावा जो भी radiation है, that is X-rays, gamma rays ठीक है? या कोई भी neutron, beta particles जो भी है, वो आपके ionizing में आते हैं, non-ionizing की जो radiation होती है, उनकी energy धोड़ी कम होती है ठीक है? तो ये सबसे लदा question पूछा जाता है कि non-ionizing radiation कौन सी वाली है तो वो UV radiation है clear हो गया? और ये सारी radiations जो होती है, जब आप radiations को इस्तेमाल करते हो DNA में बदलाव लाने के लिए यानि उत्परिवर्तन लाने के लिए, mutation लाने के लिए, so this is called physical, ये physical mutagens है, okay chemicals में आपके क्या क्या आते हैं? जैसे EMS है ethyle methane sulfonate है, barium carbonate है या आपकी different acridine dyes है, ये सारे आपके chemicals में आते हैं, ठीक है? mustard gas है, mustard gas का सबसे पहले इस्तेमाल हुआ था mutation के लिए, okay तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, और mutation होता क्या है? what is उत्परिवर्तन अचानक से DNA में, genetic material में DNA में कोई बदलाव आ जाएगा sudden heritable change in the DNA तो उसे कहते हैं, mutation ठीक है? चलिए अगला सवाल है, if gametes are fertile, but it is unable to produce the seeds it is due to अगर जो gamete हैं, आपके युगमक हैं, वो उपजाओ हैं, मतलब जिन्दा हैं, सब सही है, उसके बाद भी बीज नहीं बन रहा है, यानि fertilization नहीं हो रहे हैं, seed नहीं बन पा रहा है, fruit नहीं बन पा रहा है तो ऐसा कियूं है? क्या话 emasculation की बज़ाएं यानि बिपुंसन की बज़ाएं से? क्या वो self- incompatibility की बज़ाभासे हैं क्या वो bisexuality की वजह से है यानि दूई लिंगी या male starality नरवन्धिता की वजह से है तो यह किसकी वजह से है self incompatibility स्वो अक्षमता की वजह से है अगला सवाल presence of male and female parts on the same flower is known as जब नर और मादा अंग जो है एक ही fool पर पाए जाते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है क्या उन्हें monosius कहा जाता है उभय लिंगा श्री क्या उन्हें डायोशियस कहा जाता है एक लिंगा श्री क्या उन्हें bisexual कहा जाता है दूई लिंगी या उन्हें सब ये all of these कहा जाता है बताइए बहुत सारे बच्चे अभी भी गलत कर रहे हैं इसे कहा जाता है द्वी लिंगी यानि बाइसेक्शुालिटी हर्मैफ्रोटीजिजिजम अब मनोश्यस नहीं कहा जाता है क्यों यहां पर यह नहीं बोला है कि नर और मादा फूल एक पौधे पर होते हैं मनोश्यस का मतलब है नर और मादा फूलों का एक ही पौधे पर उपस्थित होना तो आपका मनोश्यस हो जाता क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन में पूचा है कि नर और मादा अंग जो है एक ही फूल के अंदर होते हैं तो उन्हें कहते हैं द्वी लिंगी are of different length, it is called as, जब जो है, style और filament जो होते हैं, जो फूल की जो शैलियां और तंतू होते हैं, वो अलग-अलग लंबाई के होते हैं, तो उन्हें क्या कहा जाता है, क्या उन्हें हरकोगैमी कहा जाता है, क्लिस्टो गैमी, हेटरो स्टाइली या अल आफ दीज, क्या कहा जाता है? यानी विष्म-लैगिंगता कहा जाता है, अगला सवाल, जैनि antibodies शब्द का सर प्रतम उपियोग किसने किया था? किसने genetics term को दिया था options are Johnson, Mendel, W. Bateson या Morgan किसने दिया था तो जो Mendel है वो father of genetics है यानि अनुवालशिकी के जनक है Mendel Johnson ने gene term को दिया था genotype term को दिया था phenotype term को दिया था और pure line term को दिया था pure line, ये सारी terms किसने दिया जॉनसन ने दिया जो W. Bateson है उन्होंने genetics term दिया allele term दिया, ठीक है epistasis term दिया ठीक है और इनको father W. Bateson को father of modern genetics भी कहा जाता है modern genetics के father बहुत ज़्यादा जगा पे गलत लिखा होता है कि modern genetics के father जो है वो Mendel है Mendel के genetics classic genetics थी modern मतलब अधूनिक, अभी वाली ठीक है तो अभी जो अधूनिक बाद में जो आई जिसने पूरा genetics के जनम के 5 साल बाद जो है नाम करण किया genetics का, तो that was Bateson बाबा और I can't believe कि अभी भी कुछ बच्चे गलत करें मैंने एक frustrated हो के short video भी डालती थी Drosophila, father of Drosophila कहा जाता है, Drosophila के जनक और experimental genetics के father भी ने कहा जाता है अगला सवाल अनुवांशी के जनक कौन है भई, मैंडल है अगर normal जनक पूछे होंगे तो मैंडल है, मैंने बता दिया आपको ओके, मैंडल कौन थे, एक पादरी थे, एक मौंक थे कहां पर थे, औस्ट्रिया से हैं, ठीके, उन्होंने मतर के ये questions बता रही हूँ मैं आपको, ये सारे questions आते हैं genetics से, कि मैंडल ने कौन सी crop पे काम किया, मतर के पौधे पे, garden पी पे काम किया था, ठीके, उनका time period कौन, कितने time का था, मतलब 1856 में उन्होंने उन्होंने शुरू किया था अपना काम और 1863 तक उन्होंने अपना काम किया था, ठीके, त्रेसर तक, और उन्होंने जो है principle के, जो laws है, principle of inheritance ये laws of inheritance वो दिया था, ओके, चलिए, हाँ, exam दोनों languages में होगा, अच्छा, ये अभी-अभी मैंने तुमें बताया कि gene जीन शब्द का, ये gene शब्द जो है, किसने दिया था, gene शब्द, yes, AFO का exam भी बोथ languages में होता है, Hindi और English, ठीके, बताये, बिल्कुल शिवम कुमार, इतना easy भी पूछ सकते हैं, ठीके, बहुत सारे बच्चों को ये ही पता नहीं होता है, कि मटर के पौधे पर किया था, और कौन सा time lag period था उनका, ठीके, तो BSE के बच्चों के लिए ही है, ये कोई GRF का exam नहीं है, state level का exam है, ऐसे easy question आएंगे, ठीके, तो हर level की तयारी करनी है, और जो भी syllabus में मेंडल है, मेंडल के law है, तो ये आएगा फिर, बाकी तो मैं कोई भविश्यवानी तो नहीं कर सकती हूँ, बस syllabus में है न तो आपको पढ़ना है, तो Johnson ने दिया था gene term, चली आगे, genetic शब्द किस भाशा से लिया गया है, तो जो term entomology, G से लिए गई है, वही G for genetics, G for Greek भाशा से लिया गया है, तो कौन सा answer हो जाएगा, Greek language के word से लिया गया है, genetic शब्द, जिसका मतलब क्या होता है, नहीं, सुना ली, हाँ, वो ठीक है, जो मतर के रावा Frenchman पे भी काम किया है, ठीक है, और confuse नहीं करना है, अगला सवाल, the differences among the individual of a species for a character, एक ही जाती में, जो अलग-अलग दिखाई देती है, एक ही जाती में, जो सदस्यों के बीच में, समनताओं के वाबजूद, जो अंतर पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं, उसे variation कहते हैं, उसे भिविनता कहते हैं, ठीक है, ये भी पता होना चाहिए आपको, थोड़े basics हैं, ये, which of the following variation are not heritable, heritable, heredity का मतलब क्या होता है, माबाप से बच्चों में characters का लक्षनों का जाना, जैसी एक बच्चा पैदा होता है, वो बोलते है कि, इसकी नाख किस पे गई है, इसके पापा पे, इसकी आंखे इसके पापा पे गई हैं, तो जो माबाप से बच्चों में जो लक्षन आगे जाते हैं उसे heredity कहते हैं इन में से कौन सी ऐसी variation है जो आगे नहीं जाती है जो माबाप से बच्चों में नहीं जाती है that is अच्छा बहुत सारे बच्चे C भी लिख रहे हैं सुनो मेरी बात options है environmental, genetic, mutation या all of these तो mutation is a heritable change, mutation जो है उत्परिवर्तन वो अचानक से बदलाव आता है लेकिन DNA में बदलाव आता है तो यह अगली PD में जाएगा ठीक है लेकिन जो पर्यावरंड की वज़ा से हुआ है environment की वज़ा से हुआ है वो आगे नहीं जाएगा तो A answer सही होगा C answer सही नहीं होगा बोला है कौन सा heritable नहीं है not heritable तो अगर आप गोआ जाते हो गूमने साउथ जाते हो और आप थोड़े time के लिए सामले पढ़ जाते हो तो वो temporary होता है कुछ time के लिए हना D tan करा लिया गोरे हो जाओगे फिर से तो environmental variation जो है वो आगे नहीं जाती है अगला सवाल the unit of heredity which is responsible for the inheritance and appearance of the character किसी भी अनुवांशिक लक्षन को PD दर PD ले जाने वाली रचना को क्या कहा जाता है क्या उसे heredity कहा जाता है यानि अनुवांशिकता ठीक है variation यानि भिन्नता gene यानि कारक या mutagen यानि उत्परिवर्तन बताइए very good उसे क्या कहा जाता है gene बोलते है ना I've got good genes माबाप से मुझे genes मिली है DNA मिला है तो वो genes ही है जो characters को ले कर जा रही है दूसरी PD में ठीक है तो A answer सही हो जाएगा heredity तो होता है transmission of characters from the parents to offspring पूचा है लेकर कौन जाता है तो gene answer होगा A answer नहीं होगा ठीक है इश्रात और किसने लिखा A दो तिन ने लिखा स्वाती नो चलिए two alternative form of gene is known as एक gene के या एक ही कारक के जो दो वेकलपिक रूप होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है जैसे एक बीज है ना बीज या तो गोल भी हो सकता है या तो जुर्रीदार भी हो सकता है round भी हो सकता है wrinkled भी हो सकता है ठीक है अगर मैं बात करूं height की जो गज्नलने ने ली थी लंबी हो सकती है चोटी हो सकती तो यह जो दो option और कापिटल टी जिस्मॉल टी बड़ा ट खोटा डी बड़ा जो टार यह क्या है यह सब लीलो मॉफ एक ही बात होती है कुछ अलग नहीं है अलीलो मॉर्फ ही विल है उसको कट करके उसको शाट है शन्म के नाम होते ना है आपका लंबा चोड़ा नाम होता कि मेरा लंबा चड़ा नाम है प्रतीभा थोड़े न है मुझे मेरे घर वाले प्रतीभा थोड़े न है तो शॉर्ट नेम वैसी एलीलो मौर्स का छोटा नाम है एलील ओके चलिए जब एक ही कारक या एक ही जीन के अंदर जो दो एलील स्पाई जाती है दो युगम वैकल्पी पाई जाते हैं वो एक जैसे होते हैं यानि बढ़ा T, चोटा T, चोटा T, छोटा T, ठीक है तो उसे क्या कहते हैं बड़ा T, बड़ा T, छोटा T, छोटा T, बड़ा R, बड़ा R, छोटा R, छोटा R, तो यह जो सारी चीजे हैं, इन्हें क्या कहते हैं, क्या उसे हेटरोमॉर्फिक कहते हैं, क्या उसे हेटरोजाइगस कहते हैं, या उसे होमोजाइगस कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, होमोज a जाता है ठीक है जो भी बच्चे A आंसर कर रहें वो गलत है एक मतलब क्या होता है तेम इस फोप्युलेशन जब पूरी की पूरी जो है जनता जो है 1 जैसी होगी dramation ही फोगी उसे कहेंगे homo zi타 नहीं जो homozygous होता है व्यादि इंडिवीजुल का होता है, और यहां पर एक इंडिवीजओल का ही पूछा है, जब एक जीन के बात होगी, एक जीन की ऐलील की बात होगी, उसे होमोजाईगस या हेटरोजाईगस कहेंगे। जब पूरी population की बात होगी, तब उसे homogenous और heterogeneous कहेंगे, मतलब same population या different population, ओके, चलिए, अगला सवाल है, कि a fixed position on the chromosome where a gene is present is known as, जो गुण सूत्र होते हैं, जो chromosome होते हैं, chromosome, उनमें एक निशित थान होता है, जहां पर एक gene मौजूद होती है, जीन का घर, उसे क्या कहते हैं, क्या उसे cytoplasm कहते हैं, क्या उसे nucleus कहते हैं, क्या उसे gene locus कहते हैं, या उसे transposons कहा जाता है, क्या कहा जाता है, उस position को जहां पर gene present होती है, तो उसे कहा जाता है gene locus, ठीक है, locus कहा जाता है, very good, अगर gene जो है उसकी एक fixed position नहीं है that keep on changing its position that is called jumping gene उसे क्या कहा जाता है उसे jumping gene कहा जाता है या transposones कहा जाता है या transposable elements कहा जाता है चलिए अगला सवाल chromosome was first discovered by which of the following chromosome जो ये गुण सुत्र है उसकी खोज जो है discovery किसके द्वारा की गई थी options are A. Walder, B. Strasburger, C. Flaming, Yardy, Bandon बताइए transpose zones क्या होता है jumping gene को ही transpose zones कहते है है जब आपकी जो gene है उसकी fixed position नहीं होती है अभी आपने कहा कि हर maximum जो genes होती है उनकी chromosome पे एक निश्चित अधारित जगा होती है जैसे आपको पता है ये मेरा घर है मेरा ही माचल में घर है वो कहीं नहीं जाएगा उड़के लेकिन मैं क्या हूँ मैं एक jumping gene हूँ मैं कभी ही माचल में हूँ कभी दिल्ली में हूँ कभी कहा हूँ कभी मुझे university जाना पढ़ता है salon तो मैं क्या कर रहे हूँ मैं jumping gene हूँ मैं अपनी location बदल रहे हूँ है ना जब मुझे solan में पढ़ाई करनी थी तो मैं solan में hostel में रह रही थी जब यहाँ पर पढ़ना यहाँ पर घर पर थी तो घर पर थी school में अब यहाँ पर काम कर रही हूँ तो जिसकी एक निश्चित घर नहीं है जो बस jumping gene है है ना तो that is called very good the right answer is strasburger कैसे याद रखोगे s for strasburger s for scene तो scene मतलब देखा सबसे पहले किसने देखा strasburger ने देखा a waldeer ने क्या किया waldeer ने नाम करण किया क्या किया नाम करण किया यानि जो term है वो किसने coin की term coin की chromosome waldeer यह जो नाम दिया है ना chromosome ठीक है हाई यार burger मत बनाओ यार chat में बापरे husband अभी है ही नहीं तो husband के यहाँ पर कैसे जाओ है ना husband अभी बनेंगे अगले महीने है ना चलिए so right तो सबसे पहले discovery की थी strasburger ने और waldeer ने term दी थी चलिए अगला सवाल select the correct order in cell cycle from the options listed below नीचे जो आपकी सूची दी गई है उसमें सही sequence बताना है आपको भई यह sequence मैंने आपको बहुत बार एक trick से याद करवाया है options आर इंटरफेस, मेटाफेस, टिलोफेस, प्रोफेस, एनाफेस गलत इंटरफेस, प्रोफेस, मेटाफेस, टिलोफेस, एनाफेस गलत इंटरफेस, प्रोफेस, एनाफेस, टिलोफेस, मेटाफेस, गलत इंटरफेस, प्रोफेस, मेटाफेस, एनाफेस, टिलोफेस So, D is the right answer ठीक है, तो interface और उसके बाद P mat P mat ये भई P मतलब pro आप किसी के घर पे function में पहले चले जाओगे तो आपको बोला mat बिछाने के लिए दरियां होती है ना, बेटा है महमान आने वाले हैं, दरियां बिछा दो लगा दो, चेयर वेर लगा दो है ना, P mat तो सबसे पहले pro phase, metaphase anaphase, telophase और उससे पहले interface, तो this is the exact sequence, ये sequence भी पूछा जाता है, ठीक है, चलिए अगला सवाल In which of the following sub-stages of meiosis 1 chromatin exchange between non-sister chromatids ठीक है, मतलब chromatin change होता है, non-sister chromatids के बीच में, जो है, DNA material change होता है, किस में होता है क्या वो zygoteen में होता है क्या वो diaconenses में होता है क्या वो diploteen में होता है या वो packetine में होता है तो अगर मैं इस definition की बात करूँ जहां पर जहां पर दो homologous chromosome के non-sister chromatids के बीच में exchange होता है इसे कहते है crossing over तो difficult शब्दों में पूछा गया है कि crossing over कहां पर होती है तो crossing over packetine में होती है ठीक है, non-sister chromatids कौन से होते हैं जिनके गोलू अलग हो जैसे इस chromosome का गोलू ये है तो ये दोनों आपस में जिनका same है वो sister है इसका और इसका आपस में अलग centromere है तो ये दोनों non-sister है और जो crossing over होती है वो हमेशा non-sister chromatids के बीच में होती है ठीक है अगला सवाल है यहाँ पर D answer बिल्कुल सबका सही है ये question cell division वारे करना ये पूछे जाते है अगला synaptonemal complex is formed in which of the following sub-stages of meiosis 1 एक synaptonemal complex होता है as for synaptonemal complex as for cd-dar structure तो एक ना ऐसा ladder-like structure होता है ठीक है it is a ladder-like structure ladder मतलब cd-dar structure वो कहाँ पर पाया जाता है क्या वो zygotene में पाया जाता है lapto-teen में पाया जाता है packet-teen में पाया जाता है या diplo-teen में पाया जाता है बताइए किसमें पाया जाता है बिल्कुल zygoteen में पाया जाता है जहां पर जोडियां बनती है synapsis का मतलब क्या होता है याद रखना जब आपकी जोडियां बन जाती है आपकी शादी होती है तो सब लोग snap लेते हैं photos लेते हैं snap से याद रखना synapsis synapsis meaning the pairing of homologous chromosome जब जोडियां बन जाती है pairing हो जाती है उसे कहते हैं synapsis जो कि zygoteen में होती है वही पर आपका synaptonemal complex भी बन जाता है सीडीदार structure ठीक है येस रभ ने बना दी जोडि चलिए अगला during interface of cell cycle histone protein synthesis takes place during which of the following interface के दोरान जो histone protein बनती है वो कहां पर बनती है क्या वो mitotic चरण में बनती है क्या वो G1 में बनती है क्या वो S phase में बनती है या वो G2 चरण में G2 phase में बनती है कहां बरवरती है histone protein बिल्कुल गौतम, प्रतिमा, बिल्कुल सही है S phase जिसे synthesis phase भी कहा जाता है वही पर आपका DNA भी बनता है वही पर आपकी histone protein भी बनती है क्योंकि histone protein DNA के साथ ही जुड़ी हुए होती है उसको control करने के लिए ओके जी चलिए इसके बाद है 2N-1 denotes What is 2N-1? क्या होता है 2N-1 तो क्या Nalisomic Monosomic Trisomic या Tetrasomic क्या कहा जाता है इनको तो यह आपका Poly Polyidy का topic है क्या आप सबको बता है कि आपकी body में 2 set of chromosome होते है एक set आपकी mummy से आया है एक set आपके पापा से आया है और आपके पास deployed set of chromosome है यानि 2 set of chromosome है कितने set of chromosome है 2 set of chromosome है इसे कहा जाता है deployed deployed मतलब having having 2 sets of chromosome 2 set of chromosome गुंद सुत्रों के 2 set अब अगर यह 2N से 3N हो जाता है 4N हो जाता है यानि number of set increase होते जाते हैं है ना increase होते जाते हैं बढ़ते जाते हैं तो इसे कहते हैं poly polyidy क्या कहते हैं poly मतलब बहुत जादा polyidy मतलब polyidy level बढ़ चुका है गुंद सुत्रों का संख्या बढ़ चुकी है और यह जब पूरे के पूरे set बढ़ जाते हैं 3N triploid tetraploid pentaploid hexaploid heptaploid जब यह बढ़ते जाते बढ़ते जाते दो में से सिर्फ एक क्रोमोजोम माइनस होता है या दो क्रोमोजोम माइनस होते है या एक क्रोमोजोम प्लस होता है या एक क्रोमोजोम माइनस होता या दो क्रोमोजोम प्लस होते है जब पूरा set ना बढ़कर सिर्फ एक या दो क्रोमोजोम तो यहाँ पर 2N-1 क्या हो जाएगा आपका? Monosomic हो जाएगा. ठीक है? क्या हो जाएगा? Monosomic हो जाएगा. चलिए. इसके अलावा और भी बता देती हूँ. 2N-1 is equal to monosomic. अगर आपसे question में पूछा जाएगा 2N-2, तो उसे कहेंगे nullisomic. या nullisomic या nullisomic. ठीक है? अगर पूछा जाएगा 2N-1, तो उसे कहेंगे trisomic. अगर पूछा जाएगा 2N-2, तो इसे कहेंगे tetrasomic. tetrasomic. इसके अलावा एक और condition होती है 2N-1-1. इसका मतलब क्या होता है? कि आपका एक chromosome जो है, वो plant height से minus हुआ है. एक chromosome seed color से minus हुआ है. यानि दो अलग-अलग character से minus हुई हैं चीजें. ठीक है? इसे कहते हैं double monosomic. क्या कहते हैं? double. दो बार एक-एक से minus हुआ है. double monosomic. एक condition होती है 2N-1-1. ठीक है? तो इसे कहते हैं double trisomic. double trisomic. तो यहां से पूछ लिया जाता है बार-बार competitive exams में. ठीक है? बदल-बदल के पूछ लिया जाता है. तो यह सारी conditions आपको आनी चाहिए. मैं side हो जाती हूँ. इसका screenshot भी आप ले ले ना? ओके? चलिए. तो यहां पर आंसर हो जाएगा B, that is monosomic. अगला सवाल, which of the following is known as illegitimate crossing-over? illegitimate मतलब इल्लीगल. मतलब यह crossing-over नहीं है. है ना? नजायर्स, we can say. है ना? अब किसको कहते हैं? inversion को कहते हैं, mutation को कहते हैं, recombination को कहते हैं या translocation को. किसको कहा जाता है, illegitimate crossing-over. तो crossing-over सबको पता है कि, crossing-over में क्या हो रहा था? दो, एक जैसे दिखने वाले chromosome, जिनका chromatid length भी same होता है, उनके बीच में exchange हो रहा था. लेकिन, बिल्कुल, translocation में क्या होता है? non-homologous chromosome के बीच में, non-, अच्छा पहले तुम्हें ये पता होना चाहिए कि, homologous और non-homologous क्या है? ये एक chromosome है, और ये दूसरा chromosome है. और इसके साथ ही, ये तीसरा chromosome है. अब आप देख पा रहे हो, कि, ये दोनों एक जैसे हैं, इनका centromere position भी एक जैसा है, इनकी length भी एक जैसी है, और उनके उपर genes भी एक जैसी पाई गई है. तो ये दोनों एक दूसरे के लिए perfect है. ठीक है? तो ये जो perfect जोड़ी है, इन्हें कहा जाता है, homologous chromosome. क्या कहा जाता है? homologous chromosome या गुण सूत्र. लेकिन, ये जो दोनों है, इनकी कोई जोड़ी नहीं आपस में. ठीक है? इनके अंदर genes भी अलग-लग पाई जाती है. तो इसे कहेंगे non-homologous, कोई match ही नहीं है भी. non-homologous chromosomes हैं ये दोनों आपस में. ठीक है? अगर गलती से इन दोनों के segments के बीच में exchange हो जाता है, translocation हो जाती है, तो this is not valid, ये नजायस है. ठीक है? तो इसे कहेंगे illegitimate crossing over, ये क्या हो रहा है? translocation हो रही है. जहां पर भी trans word आएगा, आपके जिंदगी में, चाहे transfer word आएगा, translation, transduction, trans का मतलब होता है transfer, मतलब बदलाव, change हो जाना, इधर से उधर चले जाना, ठीक है? तो translocation is the right answer, D कर ले ना इसको, ठीक है? Translocation is the right answer. अगला, मेंडल ने अपने प्रियोगों के लिए विपरीत लक्षणों की कितनी जोडियों को चुना? How many pairs of contrasting characters has been in a word studied by मेंडल? Contrasting क्या होता है? Yes, No, Black, White, Tall, Dwarf, Round, Wrinkled, ये जो सारे वेकल्पिक रूप आपने देखे ना, जो genetic में आपने वो पढ़ा है ना, वो सारे होते contrasting characters, ठीक है? अब allele तो है capital T, small t, capital R, small r, ये alleles हैं, लेकिन इससे जो character डवला पूरे हैं, Tall, Dwarf, Round, Wrinkled, Purple, White, Yes, No, ये contrasting है, तो Mendel ने पूरी साथ जोडियों को चुना, ठीक है? 7 pairs को चुना अपने experiment किरे, जो उन्होंने loss दिये थे, ठीक है? अगला सवाल, The resulted F1 will be different from both the parents in, कहा गया है कि जब आप दोनों parents को cross कराओगे, यानि red को अगर आप white से cross कराते हो, संकरण कराते हो, तो जो F1 है, जो baby बनेगा, जो F1 बनेगा, वो इन दोनों से ही अलग हो जाएगा, वो इन दोनों से ही अलग होगा, तो ऐसा किसमे होता है? बताइए, क्या वो complete dominance, यानि पूरण प्रभाविता में होता है, क्या वो incomplete dominance, यानि अपूरण प्रभाविता में होता है, क्या उसे, सब प्रभाविता, यानि co-dominance में होता है, या सभी में हो जाता है? Very good, सब का answer सही है, किसमें होता है? incomplete dominance में ऐसा होता है, कि जो F1 है वो माता और पिता दोनों पेरेंट से अलग होता है ठीक है कुछ उन दोनों का बीच का intermediate होता है तो right answer is incomplete dominance right co-dominance में नहीं होता co-dominance में अलग नहीं होता है मतलब co-dominance में दोनों के characters आते हैं कहीं ना कहीं अलग नहीं होता कि बिल्कुल ही अलग हो जाए ठीक है co-dominance का मतलब है अगर आँ white cow को black cow के साथ cross कराओगे तो आपको जो F1 है उसमें black color भी दिखेगा white color भी दिखेगा सफेद और काले दोनों रंग जैसे अमूल गाये होती है ना वो तो characters तो दोनों के हैं दोनों parents के हैं तो उसको हम नहीं बोल सकते कि वो अलग है वो दोनों के दिखा रहा है ठीक है तो incomplete ही सही answer होगा अगला सवाल अच्छा यह जो बड़े बड़े सवाल होते हैं इनसे डर के भागना नहीं है इनको पढ़ों बहुत असान होते हैं तो अगला सवाल है the genes which act together to produce an effect but separately will not be able to produce that effect क्या कहा गया है कि ऐसी non-allelic genes जब वो मिल जाती है तो वो कुछ अलग ही effect दिखाती है लेकिन जब वो बिछड जाती है तो वो effect नहीं दिखा पाती है जैसे आप और आपका best friend जब आपस में मिल जाए तब होगी खुराफात तेकिन दोनों में से एक भी absent है या दुखी है तब वो effect नहीं आ पाएगा खुराफात नहीं आ पाएगी ठीक है तो ऐसी दो genes को क्या कहा जाता है क्या उसे complementary gene कहते हैं यानि पूरक gene क्या उसे epistatic gene कहते हैं क्या उसे inhibitory gene कहते हैं या उसे all of these कहते हैं तो बिलकूल उसे complementary gene कहते हैं complementary genes ऐसी genes हैं पॉर एक्जाम्पल P and P Capital C, Capital C C और P, Capital P होना चाहिए Small P, Small P ये देगा सफेद रंग Into Small C, Small C, Capital P, Capital P ये भी देगा सफेद रंग क्योंकि इसमें बड़ा P नहीं है इसमें बड़ा C नहीं है अपने को चाहिए कि दोनों एक साथ हो Capital C और Capital P एक साथ होने चाहिए अब जब हम इन दोनों का संकरण कराएंगे इन दोनों को क्रॉस कराएंगे तो आपका बनेगा Capital C, Small C Capital P, Small P तो अब बड़ा C भी आ गया बड़ा P भी आ गया तो ये परपल कलर बनाएगा कैसा रंग बनाएगा? परपल कलर बनाएगा तो इसका मतलब जब दोनों साथ में मिल जाएंगे तो वो कुछ अलग ही टाइप का effect प्रड्यूस करेंगे ठीक है? तो इस relation is called complementary genes, पूरक genes जो एक दूसरे को पूरा करे तो अस्मिता पूछ रही है कि epistasis भी मैं बता दूँ चलिए, बता देती हूँ epistasis क्या होता है? जो epistasis है हमेशा आपको मैं dictionary maintain करने को बोलती हूँ अगर आप मेरी शाम को 6 बजे की class देखते होंगे तो आपको मैंने एक notebook लेने के लिए बोला है genetics plant beading की और जो इस तरीके की dictionary में शब्द होते हैं उपर hypo का मतलब क्या होता है? hypo का मतलब होता है नीचे hypo का मतलब होता है नीचे तो epistasis जो है वो बिल्कुल dominance जैसा ही है बिल्कुल dominance जैसा है लेकिन dominance किसमे? Jeans में अगर कोई एक gene जो है एक gene वो δooसरी gene को बिल्कुल उसके प्रभाव को खतम कर रही है तो उसे कहते हैं Epistasis कोई उपर वाली पोस्ट में है माल लिया कोई डीन है या Vice Chancellor है है ना वो क्या करेगा जो छोटा कोई अभी अभी Assistant Professor वन है वो Vice Chancellor के सामने अपना प्रभाव नहीं यहां पर होता है बस Epistasis हम जीन्स के लिए इस्तेमाल करते हैं यूग्मवेकलपी के नहीं जीन्स के लिए इस्तेमाल करते हैं ठीक है ओके डन तो इसका अगर मैं definition बोलूं तो ऐसी जब एक जीन दूसरी जीन के प्रभाव को है ना बिल्कुल खतम कर दे उस फिनॉमिना को कहते हैं epistasis और वो जीन जो प्रभाव कर रही है उसे कहते है epistatic gene और जो हो रही है उसे कहते है hypostatic gene जो प्रभावित हो रही है जो दब रही है नीचे उसे कहते है hypostatic gene और यह जो दवा रही है उसे कहते है epistatic gene और इस phenomena को कहते है epistasis ठीक है चलिए तो pleiotropic gene बतानी है pleiotropic gene क्या होता है pleiotropic gene what is pleiotropic gene pleiotropic gene है एक ऐसी अकेली gene जो बहुत सारे characters को control करती है controls many characters बहुत सारे लक्षणों को जो नियंत्रित करती है उसे कहते हैं pleiotropic gene ठीक है जिसे अभी मैं ना इस camera के साइड यहां अकेली खड़ी हूँ अकेली खड़ी हूँ लेकिन तुम जो है यहां पर एक साथ हो इतने सारे ठीक है तो जो अकेली single gene होगी जो बहुत सारे लक्षणों को नियंत्रित करेगी उस अकेली gene को कहेंगे pleiotropic gene हमने तीन टाइप पढ़े एक gene एक लक्षण को नियंत्रित कर रही है monogenic बहुत सारी genes एक लक्षण को नियंत्रित कर रही है that is pleiotropic gene, ठीक है, correction का date मुझे नहीं पता है कि मिलेगा या नहीं मिलेगा, hopefully मिल जाए, बट, है न, ठीक है, but I don't know, एक बार वहाँ पे लिखा था बड़ा-बड़ा करके कि एक बार गलती होगी तो उसको change नहीं कर सकते, but still, please, chat box को भरो मत, मैंने पढ़ लिया और आपका reply भी कर दिया, बार-बार मत लिखो, ठीक है, साक्षी अनन्द पूछ रहे हैं, तो फिर polygenic क्या हुआ, भई, मैंने कहा, pleiotropic gene, single gene है, single gene, क्या है, single gene है, polygenic तो, polygenic का तो मतलब ही होता है many genes, many genes, दोनों अलग है न, मैंने एक short video डाला था, कि बहुत सारे बच्चे, pleiotropic gene और polygenic में confused होते हैं, तो उसमें comment आया था, कौन है ये बच्चे, है न, तो उसने कभी पढ़ा नहीं होगा, हर तरह के confusion आ जाती हैं पढ़ते वक्त, ठीक है, और आना जरूरी है, अगर आप पढ़ रहे हो, तो confusion का होना जरूरी है, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, pleiotropic gene, single gene होती है, और polygenic, जो है, वो many genes होती है, जो सिर्फ एक character को control कर रही है, दोनों opposite हैं, एक दूसरे से, समझ गए, यहाँ पर एक gene, बहुर सारे characters को control कर रहे, यहाँ बहुर सारे genes, एक character को control कर रहे, दोनों साथ में लिख दी हैं मैंने, clear हो गया, चलिये, अहां, हां, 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 ही, next, करेक्ट्सट जोeder grow जॉन मेंडल ने जो ये अमने कर लिया माई मतर के पॉधे में किया ते ताइम वेस्टיס नहीं करें अगला सवाल मां मतर को क्यों चुना था मैंडल को चुना था मां मैंडल चॉ crgame我 य work पौधा है और short duration crop है इसलिए किया था क्या उसमें contrasting character होते यानि विपरीत लक्षन होते हैं इसलिए किया था तो यह सारे के सारे region है जिनकी वजह से मेंडल ने मतर को चुना था अपने experiments के लिए अपने laws के लिए ठीक है चलिए अगला सवाल यहां पर है कि in which law अच्छा अब laws मेंडल ने दो ही law दिये थे याद रखना अगर तुमसे पूछा गया कि मेंडल ने कितने law दिये थे दो ही law दिये थे ठीक है और वो law थे law of segregation यानि प्रिथक करण का नियम और law of independent assortment सो तंत्र अपव्यूहन का नियम ठीक है आपको बता और तीसरा जो था उसको उसको लॉट सिर्फ नाम में ही है law of dominance प्रभाविता का नियम वो सिर्फ नाम में ही law है उसको concept घोशित कर दिया गया है that is not a law ठीक है तो भाई कि in which law when a pair is crossed into any two pure organism only one trade of a pair appears in the advanced generation तो उसे क्या कहते है प्रभाविता का नियम कहते है यह यह A, B, C, D क्यों लिख रहे है वाया क्या है, D क्यों लिख रहे हो, शुभम, दिव्यांशू, वाय पूछा गया है कि कौन से जोडे में जब दो pure organism को, pure मतलब capital T, capital T into small t, small t तो only one trade of a pair appear in the F1, जब इन दोनों को cross कराएंगे तो F1 में सिर्फ एक pair दिखेगा जो कि tall है, अगर आप tall और dwarf को cross कराओगे तो उसमें जो F1 में जो दिखेगा, एक ही दिखेगा, तो यह है आपका प्रभाविता का नियम, मैंने कहा नाम में ही नियम है सिर्फ, नाम में हम law use करते हैं, ठीक है, लेकिन it is a concept, ओके, चलिए, अगला सवाल, in which of the following both the alleles expressed in F1 generation, इन में से किसमें दोनों alleles F1 generation में खुद को व्यक्त करती हैं, दिखाती हैं, मतलब दोनों टक्कर से टकर मिला के चलती हैं, कोई एक दूसरे को प्रभावित नहीं करता है, बताईए, incomplete dominance, अपूरण प्रभाविता, co-dominance, से प्रभाविता, multiple allelesm, बहु विकलबता, या all of these, उप्रुक्त, उप्युक्त, उप्रोक्त, उपर वाले सभी, है न, बताईए, इसका PDF आपको टेलिग्राम चैनल पर मिलेगा, ठीक है, बता देती हूं last में, रुख जाओ, co-dominance कहते हैं, सप्रभाविता, co का मतलब होता है, equal, दोनों equally express करेंगे, अगर black cow है, white cow है, तो F1 में black and white cow आएगी, दोनों express करेंगे, या AB blood group होता है, AB express करता है, B भी express करता है, खुद को, तो AB blood group, next is, which of the following are not a example of protendery, निमल इखित में से कौन सा protendery नहीं है, protendery क्या होता है, pro मतलब पहले, andry मतलब androsium, ठीक है, androsium मतलब male, तो जो नर होता है, जो male अंग होते हैं, या male parts होते हैं, वो पहले mature हो जाते हैं, या एंथर पहले ही, खुल जाता है, पोलन वाइबल हो जाते हैं, लेकिन stigma अभी तक receptive नहीं है, female part mature नहीं हुआ है, तो ये किस में नहीं होता है, प्याज में तो होता है, गाजर में भी होता है, भिंडी में नहीं होता है, तो C is the right answer, onion, carrot और walnut में protendery condition होती है, प्रोटendery condition का मतलब है, कि इन तीनों के जो flowers होते हैं, उसमें male पहले mature हो जाता है, female अभी थोड़ा late mature होती है, उक्रा में proto-gyne होती है, उक्रा के case में जो गाइनी है, उक्रा is a भिंडी न, queen of vegetable, तो इसमें गाइनी पहले mature होगी, यानि female पहले mature होगी, समझ गें, याद रखना इस बात के लिए, तो C is the right answer, C is not an example of protendery, अगला, a character determined by many genes is known as, जब एक लक्षन कई जीनों द्वारा जो है, वो नियंत्रित होता है, तो उसे क्या कहते हैं, यह मैंने अभी अभी समझा भी दिया, जिसके समझ में आएगा, वो सही से आंसर करेगा, बताओ, तो क्या उसे qualitative characters कहेंगे, यानि गुणात्मक चरित्र, oligogenic character कहेंगे, oligo होता है few, कुछ, quantitative यानि मातरात्मक या monogenic, क्या कहेंगे उसे, नाच्टा तो क्या करना है, अब लंच ही करना है, हाँ, चार बज़े मेरी paid class है, भी यह हो वालों की, उससे पहले खतम कर दूँगी, ठीक है, तो सही आंसर हो जाएगा quantitative characters, quantitative, जब आपको quantity की बात आती है, तो सबको जाधा quantity चाही होती है, poly, मतलब many, जो poly जीन से, ऐसे character, जो बहुत सारी जीनों के द्वारा नियंत्रित हो रहे हैं, उन्हें कहते है, quantitative character, और जहां पर quality की बात आती है, गुणवत्ता की बात आती है, व market, ठीक है, mall से आप एक quality वाली चीज लाओगे, चाहे एक ही jacket लाओगे, एक monogenic, एक लाओगे, लेकिन वो quality वाली होगी, तो quality वाले characters होते है, monogenic characters, quality और monogenic, जब आप सुरोजनी में जाओगे, आपके पास quantity होगी बहुत जादा, poly, polygenic, quantity होगी बहुत जादा, लेकिन उसमें quality नहीं होगी, तो जो आपके quantitative characters होते हैं, वो polygenic characters उनको कहा जाता है, clear, चलिए, next, हाँ, Mendel worked on which type of trade, जो Mendel है न हमारे अनुवांशी की के जनक, उन्होंने कौन से लक्षनों पे काम किया है, क्या उन्होंने quantitative characters पे काम किया है, क्या उन्होंने polygenic characters पे काम किया है, क्या उन्होंने monogenic characters पे काम किया है, या उन्होंने pleiotropic characters पे काम किया है, हाँ, Nilsson एहले ने quantity प अरे बाप रे सुनो यह लिख रहे हैं बहुत सारे बच्चे गलत है याद रखो Mendel जो है वो father of genetics है जनक है वो अनुवाशिकी के उनमें कुछ तो quality होगी कि वो जनक है ऐसे याद रखना quality qualitative traits पे काम किया था Mendel ने, quality traits ऐसे होते हैं जिनकी classes होती है distinct classes like tall dwarf, round wrinkled quantity तो वो होती है जिसको measure किया जा सके अगर Mendel ने quantity पे काम किया होता है तो Mendel height को tall और dwarf में नहीं लेते बॉने या लंबे में नहीं लेते वो लेते 90.5 cm height है है ना 50 cm height है जो कि अब हम लेते हैं जब मैंने research किया था तो मैंने अपना जो दोनों जगा पे variability और heterosis combining variability पीएशडी में भी और MSC में भी तो दोनों टाइम में मैंने plant height को as a वो उससे measure किया centimeters में measure किया है ठीक है 90 cm इतना centimeter तो अभी वो quantity हो गया otherwise Mendel ने quality वाले characters यानि monogenic traits पे काम किया था ठीक है तो देखो देखो जी अभी अभी मैंने discuss किया कि qualitative traits को ही monogenic traits कहा जाता है तो अगर qualitative नहीं option में तो monogenic तो है न monogenic तो है तो क्या answer हो जाएगा C answer हो जाएगा अगला सवाल the term cistron was coined by cistron शब्द जो है किसके द्वारा गड़ा गया था किसने दिया था Mendel ने, Bateson ने, Benger ने या Johnson ने किसने दिया था रविंद्र अगर आज आप AGTA में कितने का course मिलेगा 999 का ठीक है 999 रुपे का course मिलेगा TA का 80% off है बस आपको वहाँ पे code लगाना है Y781A Y781A तो आपको जो TA है UPSSS, AGTA उसका batch 80% पे मिल जाएगा ठीक है अब आगे पड़े चलिए आगे पड़ते हैं हाँ यार या मैं बताना मूलगी तुम्हें हमारे साथ paid batches में जुड़ना है तो इस वक्त 80% का discount offer open है discount code यहाँ पे लिखा है Y781A इसको जो है आप अपनी notebook पे लिख ले न और अभी आपको कोई भी course चाहिए तो उसमें 80% तक का off मिल जाएगा कैसे वो मैं last में बताऊंगे अभी पढ़ लेते हैं चलो तो Benger ने जो है सिस्ट्रॉन टर्म को दिया था सिस्ट्रॉन होता क्या है तो जीन जो है जीन ओके जीन हमने कहा जीन क्या होती है DNA का छोटा भाग छोटी इकाई होती है Benger ने modern concept of gene दिया अधूनी concept दिया कि gene के भी आगे elements होते हैं भाग होते हैं gene भी आगे divided हैं ठीक है तो सिस्ट्रॉन किस ने दिया Benger ने दिया हाँ महापैक में भी 80% है ओके हाँ अगर आप महापैक में already enrolled हो तो तो आपको agriculture के सारे के सारे batches मिलेंगे net JRF-CUT को छोड़के ठीक है तो आपको नहीं लेना है TA अलग से पर अगर आप महापैक नहीं लिया है तो आपको टी अलग से लेना है चलिए वन जीन वन एंजाइम hypothesis was proposed by यह जो वन जीन वन एंजाइम है वो कहां पर किस ने दिया था यह PDF कहां मिलेगी में चैनल पर या कोई और है मेरी community पर ना वो जो है तो किस ने दिया था यह दिया था Beedle and Tatum ने किस ने दिया था Beedle and Tatum ने दिया था चलिए अगला credit for the concept of epigenesis goes for which of the following जो epigenesis की अवधारना है उसका श्रे किसको जाता है किस ने दिया epigenesis का थियोरी wolf ने दिया Darwin ने दिया Lemak ने दिया या Swimmer Dam ने दिया तो मैंने आपको एक trick बताई थी कि epigenesis का मतलब होता है उपर अच्छा बच्चे बोल रहे है मैं लंच करना है तो साड़े तीन बज़े छोड़ दीजिएगा जरूर साड़े तीन बज़े छोड़ दूँगी मैं ठीके मुझे भी लंच करना है अब तो पेट गुड़ गुड़ करने लगा पेट कह रहे है खाना दो मुझे करने चलो तो देखो कैसे याद कर रहा है था 17 का मतलब होता है ऊपर पहाड पर जाके बैघता है भेड़िया वस बैठता है एसे करता है इसे करके पहाड़ी पर अपर कॉन बैठता है भेडिया वॉल्फ तो बोड़ ने epigenesis theory दी ये थी trick अब इस epigenesis theory ये जो थी world में सबसे universal मानी गई कि accepted की गई कि ये theory थोड़ी काम की है इसमें कहा गया कि जो male और female होते हैं उसमें कुछ undifferentiated living substance होता है जब वो fertilization के time पर मिलता है तो एक नए organism का जनम होता है तो ये थोड़ा बहुत sense बना रहा था theory तो इसको universally accept किया गया राइट चलिए तो A is the right answer next बस ठीक है ये नहीं yes experiments in plant hybridization याद रखना Mendel का जो paper था ना उसका नाम था experiments in plant hybridization बहुत जगा पर आपको गुमरा किया जाता है option में रखा जाता है experiment in P hybridization experiments in P plant ये और आपको लगता है यार महां मटर पर ही किया था तो ऐसा ही कुछ होना चाहिए no उनका जो paper था उन्होंने मटर वटर कुछ नहीं mention किया था उनके paper का title था experiments in plant hybridization ठीक है और ये कब publish हुआ था बिलकुल कब publish हुआ था 1905 में 1856 में 1866 में या 1865 में तो किस में हुआ था 1866 में हुआ था 1865 में paper को present किया था paper को present किया था paper publish publish कब हुआ था publish ठीक है प्रकाशित कब हो गया था आपका 1866 में हुआ था तो C is the right answer अगला है Mandel did not study the inheritance of which of the following characters in P Mandel ने इन में से कौन से लक्षणों को नहीं पढ़ा था अपने experiment में तो क्या बीज का रंग पढ़ा था बीज का रंग flower की position की fool कहां पर लगेंगे वो भी पढ़ा था pod का color या pod का diameter क्या नहीं पढ़ा था ये पूछा गया है हम pod का diameter नहीं पढ़ा था उन्होंने diameter का कुछ नहीं बताया था diameter तो quantity वाला हो गया तो ये नहीं बताया था ठीक है अगला ठीक है अभी ratios से भी questions आ जाते हैं तो ratios बता देती हूं सबसे पहले incomplete dominance में जो mono hybrid ratio होती है phenotype की वो क्या होती है 1 ratio 2 ratio 1 1 ratio 2 ratio 1 ratio 1 या 9 ratio 3 ratio 3 ratio 1 कितनी ratio होती है बताओ कितनी ratio होती है very good sony roy का सही है और sony sinh का सही है या sony का ही सही है Priyanka Chaudhary okay good तो the right answer is 1 ratio 2 ratio 1 अब ध्यान रखना phenotype पूछा है लेकिन incomplete dominance का पूछा है तो incomplete dominance में phenotype और genotype दोनों ही 1 ratio 2 ratio 1 होते हैं co-dominance में भी co-dominance में भी दोनों phenotype और genotype 1 ratio 2 ratio 1 होते हैं समझ गए याद रखना अभी मैं बना के नहीं दिखा सकती लंबा टाइम लगेगा मैंने बड़े सारे sessions में बताया है पर ये याद रखना incomplete dominance और co-dominance इन दोनों में ही phenotypic और genotypic ratio 1 ratio 2 ratio 1 होती है 3 ratio 1 का होती है फिर जो complete dominance है जो पूरी की पूरी complete वाली dominance है जो मैंडल ने बताई थी उस case में आपका जो phenotype ratio phenotypic ratio 3 ratio 1 होती है और genotypic ratio 1 ratio 2 ratio 1 होती है otherwise incomplete और co-dominance में it is 1 ratio 2 ratio 1 3 ratio 1 सिर्फ complete में होगी इतना ध्यान रखना phenotype वह भी बाकी सब जगा पे 1 ratio 2 ratio 1 होगी ठीक है हाँ अब देखो मैंने question आने से पहले answer बता दिया तुम्हारा मुझे बाद में दिखा chat तो 3 ratio 1 complete वाले dominance में होगी incomplete वाले में नहीं होगी समझ में आ गया हम चलिए इसके अलावा अगर मैं कहूँ कि complementary gene की ratio क्या होती है complementary genes की ratio तो it is 9 ratio 7 ऐसे याद रखना हम साथ साथ है तो पूरख gene कहती है हम साथ साथ है तभी हम effect produce करेंगे तो उसमें कुछ last में 7 था 9 ratio 7 ठीक है उसके बाद आती है supplementary genes ठीक है supplementary genes you know supplementary genes is एक तरफा प्यार उसमें क्या होता है A और B gene होती है A और B A जो है वो ऐसी gene है जो अकेले भी अपना effect produce कर लेगी लेकिन जो B है वो बिचारी A के साथ ही अपना effect produce करेगी otherwise उसका जीवन कोरा कागज है क्योंकि वो A से प्यार करती है तो supplementary genes are the genes when out of two genes one gene can express itself individually also है ना but another gene cannot show its effect independently ठीक है वो अकेले कुछ नहीं कर सकती ऐसा होता है ठीक है इसका जो ratio होता है वो होता है 9 ratio 3 ratio 4 ठीक है इसके बाद है आपकी duplicate duplicate genes जो आपकी duplicate genes होती है तो सभी ने robot movie देखी है उसमें ना एक original होता है वो की इतने सारे last में और वो robot नहीं आ जाते है copy copy वो समझ नहीं आता है इतने सारे सारे बन जाते है है ना तो सिर्फ एक जो है वो original होता है एक बाकी 15 जो है वो क्या होते हैं duplicate होते है तो जहाँ पर ratio 1 होगा 15 ratio 1 वो है आपका duplicate gene action ठीक है उसके बाद आती है inhibitory gene उसके बाद आता है inhibitory inhibitory genes तो इसको याद रखोगे inhibitory और 3 ठीक है inhibitory और 3 3 ratio 3 और 1 लगा दो 13 ratio 3 जो है वो आपकी inhibitory gene action का ratio है ओके तो यह सारी ratios जो पूची जाती है वो मैंने आपको बता दी है इनको अराम से कर लेना ओके जी इसके अलावा एक होता है mono hybrid cross एक होता है die hybrid cross जो mono hybrid cross है उसका ratio है 3 ratio 1 complete में 3 ratio 1 और 1 ratio 2 ratio 1 जो आपका die hybrid cross है जहां पे दो characters की बात होती है capital R, capital R, capital Y, capital Y into small r, small r, small y, small y तो यह जो है आपका this is called यह बगवान जो याद में आ रहा है हाँ इसका जो ratio होता है वो 9 ratio 3 ratio 3 ratio 1 होता है ठीक है यह सारी चीज़े याद रखना अगला सवाल है when both the alleles co-dominance यह हम कर चुके हैं छोड़ो यह भी हम कर चुके हैं कि multiple factor hypothesis Nielsen Ahele ने दिया था yes अब यह topic है multiple allelism का ठीक है और यह topic आपका जो BAO का syllabus है जिसमें आता है आपकी exceptions of Mandel law है ना जो एक Mandel's law थे and its exceptions तो यह exceptions में आता है multiple allelism तो पूछा गया है कि निमल लिखित में से कौन से multiple allelism का example नहीं है तो आपको एक gene में सिर्फ दो ही alleles होती है normally एक gene में दो alleles होती है दो यूगमवेकलपी होते है वेकलपी होते हैं लेकिन बाइचाज अकर दो से जादा हो जाते है उस condition को कहते है multiple allelism तो self incompatibility में भी multiple allelism होता है आप पढ़ते हो कि S1, S2, S3, S4 बहुत सारी alleles होती है तो यह multiple allelism का example है self incompatibility पर कलर ओफ रबिट यह भी multiple allelism का example है ABO blood group यह भी multiple allelism का ही example है लेकिन जो seed kernel कलर है वीट में वो polygenic inheritance का example है यानि यह multiple factor hypothesis का example है यहाँ पर allel की बात नहीं होती है यहाँ पर एक से जादा genes की बात होती है यहाँ पर बहुत सारी genes जो है वो genes जो है many genes many genes वो मिलकर control कर रही है many alleles नहीं कर रही है self incompatibility बिलकुल बहुत सारी alleles होती है 30 से 50 alleles होती है इसके अंदर यह भी और यह भी कौन सा नहीं है D नहीं है आगया समझ में बस तो खतम करें इसको यहीं पर बाकि आपका मैं एक दो चीज़ें और बता देती हूं प्लीज जब तक आपका exam नहीं होता है है न यह आपका YouTube channel है जिस पर आप अभी हो ओके यहाँ पर अगर यह आप session देख रहे हो मेरा यहाँ पर अगर आप live तो क्या अगर playlist section में भी जाओगे playlist section में आपको दिखेगा हाई कहा है playlist section इन्होंने एक में डाल दिया है चलो छोडो अब live section में देख लो live section में दिखाती हूं live section में न आपको दिखेगा यह यह दिख रहे है red red this red red यह है आपका genetics and plant breeding का theory और MCQs classes यहाँ पर लगातार में और भी questions करवाती रहूंगी जब तक आपका exam नहीं हो जाते हैं मतलब मैं तो पूरी दिंदगी कराऊंगी 6 बजे आप मुझे इस channel पर जब भी agriculture अड़ा 24 7 का channel आप open करोगे 6 बजे आपको मैं live दिख जाऊंगी ठीक है तो आपको genetics, plant breeding और entomology के और भी questions जिसे अभी मैं जितने करवा सकती थी time हो गया है तो मैंने करवा दिये अब आपको और भी questions करने है नए नए तो आपको जो है 6 बजे live जोडना है आज में भी अगर मेरी तबियत ठीक रही क्योंकि मैंने अभी paid classes भी लेनी है लगाता तो मैं 6 बजे मिल जाऊंगी नहीं तो कल तो 6 बजे आपको मैं मिली जाऊंगी इस channel पर ठीक है तो कल मिलते हैं और daily मिलते रहेंगे जिसको भी किसी भी competitive exam की तयारी करनी है और उसको genetics और plant breeding और entomology के question solve करने हैं तो आप क्या कर सकते हो 6 बजे जुड सकते हो एक और बात बताती हूं यहां पर seed science के questions मैंने नहीं लाए थे तो seed science भी आपको 6 बजे शाम को इस channel पर मिल जाएगा daily ठीक है तो कल मैं सबसे पहले seed science के question आपको करवाऊंगी कल आप सबको 6 बजे आना है इसी channel पर alarm रख लो notice कर लो सब कुछ कर लो ठीक है अब यह pdf कहां पर मिलेगी कहां पर मिलेगी यह pdf अड़ा 247 की mobile application को आपको install करना है जैसी install करते हो login कर लेते हो वहां पर आपको agriculture category को select करना है ठीक है application में जब आप agriculture select कर लोगे सबसे पहले home आएगा फिर community आएगा ठीक है तो जो community है आपकी उस community में है agriculture by प्रतिभाव है वहां पर मैं share कर दूँगी दूसरी चीज जो भी paid batch के बच्चे हैं उनको तो मैं जो भी आपका आज का class रहेगा उसकी साथ ही PDF में दे दूँगी दो PDF अपलोड कर सकते हैं पहली आज की class की रहेगी दूसरी में मैं ये PDF अपलोड कर दूँगी और सारी PDF में upload करती हुई आ रही हूँ आपके लिए तो बहुत सारे MCQs है ठीक है चलिए तो कहां मिलेगी community group में मिलेगी अड़ा 24-7 के ओके इसके अलावा इसके अलावा अगर आपको हमारे साथ paid batches में जुड़ना है तो इस वक्त 80% off है 80% का offer है तो आपको करना क्या है अगर आप किसी भी paid batch में जुड़ना है जैसे ही अड़ा 24-7.com आप लिख लेते हैं आपके सामने ये website open हो जाएगी आपको यहां पर all courses पे जाना है all courses पे जब आप चले गए इस तरफ आएगा government job exams red red इसके नीचे आपको agriculture category को select करना है जैसी आप agriculture category को select करते हैं आपको सारे batches दिख जाएंगे अगर agriculture के किसी भी competitive exams की आप तयारी करना चाहते हो ठीक है तो this is your best option that is agriculture maha pack agriculture maha pack आपको 80% of pay इस वक्त मिलेगा ठीक है ओके सो यहां पर यहां पर आपको क्या करना है buy now करना है buy now करने के बाद जो आपको 80% discount दिलाएगा that is y781a ठीक है y781a इस code को आप किसी भी batch में enroll करते time apply करोगे आपको यहां पर 80% का discount मिलेगा agriculture maha pack में आपको कोई भी agriculture के competitive exams है AFO, Nabad, IFCO, CRIPCO जो भी आने वाले भी हैं वो सब classes मिलती रहेंगी बस इसमें net, GRF, CUT नहीं होगा जो research वाले होते हैं आपको चाहिए भी नहीं है ना और इसके बाद आपके लिए एक और चीज़ है अगर आपको और भी questions प्राक्टिस करते रहना है तो exam तक आपको exam तक जितना accuracy maintain कर सकते हो जितना जो है आगे प्राक्टिस कर सकते हो questions को वो आप कर सकते हो बिहार BA और SDO की test series के साथ ठीक है तो यहां पर आप नीचे नीचे जाएंगे ठीक है this is test series 30 plus test है यहां पर तो यहां पर आप click करेंगे यहां पर buy now करेंगे बिहार BA की test series लेने के लिए आपको code इस्तिमाल करना है Y781S और आपको मात्र 195 रुपे में यह मिल जाएगी 30 plus test इसमें मिलेंगे बस आपको यह वाला code apply करना है ताकि आपका जो है 30 plus test आपको यहां पर मिल जाएं 195 रुपे में ठीक है so that's it कल का 6 p.m. YouTube पे डेली में आपको लाइव मिलूंगी ओके so that's it यह आपके लिए information थी जो भी पूछ रहा था TA का badge कितने का मिलेगा UP SSSC AG TA है same procedure रहेगा वही यह है new badge यहां पर click करेंगे यहां पर Y781A का इस्तिमाल करेंगे badge के लिए A तो आपको जो है Y781A ठीक है थोड़ा सा badge का price बढ़ गया यार ठीक है 1200 का हो गया ठीक है और भी ना बढ़ा दे जैसे जैसे TA की date pass आ रही है we can't do anything all वहां से हो रहा है बट हां ठीक है जितने जल्दी हो सकते 80% discount पे ले लो ठीक है offer next पता नहीं कब आएगा so that's it bye-bye take care have a nice day अच्छे से पढ़ना और exam crack करके आना और I'll wait for you 6 p.m. पर भी अच्छे-च्छे questions करेंगे हम okay so bye-bye जो भी doubt है आशुतोष आप 6 बजे मिलके पूछ सकते हैं okay तो 6 बजे मिलते हैं okay bye-bye जो livre जो Mo्ही ini नहीं समय कि आफर शचछे से जमा सकते हैं कि अ मिलके पर भी dynamics लो भी हो आएभ भी करेंगे हैं